जैस श्रीरा मेरे पहरे सभी साथे को दोस्तों कैसे आप सभी लोग में उमीद करता हूँ आप बड़े अच्छे होंगे और अपने एक्जाम की त्यारी कर रहे होंगे एक्जाम आप लोगों का बहुत जल्द होने वाला है और उसी एक्जाम को और भी अच्छा बनाने के लि सबसे पहले बात करते हैं क्या पढ़ेंगे तो पहला चैप्टर जो है वो हम लोग एनालोगी स्टार्ट करेंगे उससे पहले में एक और बता दूँ आप लोगों को कि भाई हम चीजे एक सीक्वेंस में कर रहे होंगे जो जितना इंपोर्टेंट वो पहले कर रहे होंगे जो कम इंपोर्टेंट है जिस चैप्टर से सवाल ही एक दो आ रहे है या एक दो पूचे गए हैं एक यूपी के एकजाम में तो वो हम आखरी में कर रहे होंगे तो सबसे पहले शुरू करते हैं अपने आज के थोटो ओफ दा डे से और वो क्या है कि संगर्स भी उनी को ही चुनता है जिनमें लड़ने की ताकत होती है तो हमारा जो संगर्स है उस संगर्स को हम लोग सुरू करते हैं और अपने चीजों को जो है देखते हैं किस तरीके से पढ़ना होगा नालोगी चैप्टर में अलोगी चैप्टर की बात कर लेते हैं तबसे पहले ङौन लगसे लापते को देखना है नमबर अनलोगी अपने को देखना करें होंगे मतलब कि अभी स्टार्टिंग में नहीं करेंगे जब एक नोनमेर भुल एनलोगी में फढ़ा रहा हूंगा क्योंकि अपने बहुत डिटेल का चेप्टर है यह जब हम chapters की बात कर रहे होंगे, figure वाले जब हम chapter की बात कर रहे होंगे, तब हम इस chapter को करेंगे, बाकी सारा पार्ट हम लोग सुरुवात में ही कर लेते हैं, clear है बाते, इस तरीके से चलेंगे, एक पल के लिए मैं बता जिता हूँ कि क्या क्या होता है, word analog की का मतलब यह हो गया for example, अगर हम लोग बात करें, एक अच्छे से word की, और बोल सकते हम लोग ऐसे, कि भाई, love लिखा गया है, और love को कैसे लिखा गया है, hate लिख दिया है love को, ठीक है, मैं English में लिख रहा हूँ भाई, अभि इसके हिंदी भी होगी फाइल में, लेकिन अभी example के लिए हम लोग स इसकी, इंगलिस को ही समझते हैं, love लिखा गया है, hate लिखा गया है, आगे लिख दिया hot, तो आगे question mark लगा के पूछ लिया कि भाई, यहाँ पर बता दो क्या आएगा, cdc बात है, love का opposite hate है, तो hot का opposite क्या होगा, cold होगा, तो यह सारी की सारी बातें यहाँ पर हो रही होगी किसमें, अपने word analogy में, जब letter analogy की बाते हो रही होगी, तब कुछ इस तरी के होगा, a, b, लिखा है भाई, a, b, लिखा हुआ है, और यहाँ पर लिख दिया, c, d, लिख दिया, आगे पूछ लिया, m, n, लिख के, question mark पूछ लिया, कि भाई, बता दो, यहाँ पर क्या होगा, letters पर काम करना होगा, वो अपनी letter analogy होगा, ठीक है, number analogy की बात करें, फिर से भाई बात होगी, भाई, दो लिख रखा है, सामने 8 लिख दिया, और फिर आप लोगों से 6 देकर, पूछ लिया, कि बता दो, भाई साब, यहाँ पर क्या होगा, ठीक है, अब वो अपने को बताना हो हो सकता है, जो वच्चा पहली बार ही एक्जाम दे रहा हो, जिसकी अभी सी साल ही बार ही हुई थी, वो दे रहा हो, उसने कोई एक्जाम नहीं दिया होगा, तो फिर सेम पर को पहली बार देख रहा होगा, कैसे मैं बता देता हूँ, कुछ इस उ informação कि रिके की बाते लिख र दो पेर देजेगा वो, और पूछ वेहां कि तरीके से चीजएं यहाँ पर काम खर रहे होगी, च्यार उप्शन होगे, और किस तरीके से ऐसा ही पेर बताना, जो कि इन inappropri 하나 सम्बंद रखता होगा, अब संबंद इन का बन सकता है, इन दो का बन सकता है, कैसी रहीं कैसे बन कुछ बातों जिनका ध्यान उखेंगर आव गया क्या हो सकते हैं अब यह रहे हैं अब यह सकता है उस टाम न्यूस्जाम में रही हो लेकिन याँ पर तो स्टेट्वे अपने को जितना जाद होसके उतना जाद अपने को याद रखना होगा ये रखना ही पड़ेगा अगर मेरे को 37 में से 37 सवाल ठीक करने हैं तो मेरे को करना पड़ेगा भाई अलावा बात करें और क्या होगा और भी मेन मेन जो है याद कर सकते हैं हो सकता है अपना इसी साल है खेर तो उस समय कोई एक न्यूज में रही हो अभी आपको पता है यूद चल रहे हैं तो वहां की भी अपने को कैपिटल याद रखनी होगी इसके अलावा और बात कर लेते ह कांट्री और कैपिटल तो होगी ही country और currency भी याद रखने है आपने को कि किसकी क्या है जैसे इंडिया की बात करते े हैं अपर नहीं लिखा हुआ अब इंडिया में रूपिया चलता है और इंडिया रूपिया तो याद है आप लोगों को बाद male female भी करना है male female का मतलब क्या जैसे कि होगी डोग बीच्ट का अपने को पता है ये भी इंपोर्टेंट हो गया अपने पास यह इंपोर्टेंट है तो important čin सामने लिखरकिए इसके अलावा जितना हम लोग कर सकते लिए उतना करेंगे करेंगे exam में नहीं पता कि कहा काम आता है लिखने के लिए काम आता है तुम्हारे हाद में कोपी पैन होगा तो पैन किसके लिए काम आता है राइटिंग के लिए पैंसिल जो है पैंसिल का बहुत बड़ा इंपोर्टेंट होल है आपे पैंसिल जो है इसको ध्यान रखना पैंसिल लिखने के लिए काम नहीं क्या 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 है दो वाली बात है बहुत बार पूछ रखा दो सवाल पूछ है उप yun और शूट के है ठीक है बाकी जो क्या और भी सब्कराइब और फ्लेमेंर जाता सबसे फेमस गेम किरिकेट है कर जाता ऐहां यहां पर मुत कि बात नहीं करा था कि भाइ आजयाए। मैं प्रोप्टवर उसके प्लेज की बात कर रहा है कि हो कहला जाएगा प्लेगराउंड में ठीक है स्टेडियम में खेला जाएगा ऐसे ही बेडिमिन्टन कहला जाता है कौर्ट में बोक्सिंग की क्या होती है रिंग, रेस, ट्रेक, खेर ये कॉमोंसी बात है अपने काम की भी है तो ये पने कोई फ़ता होगी, टैनिस का का है, कोर्ट हो गया, सकेटिंग, किर्केट का, पिछ भी ठीक है, ग्राउंद भी ठीक है, कभी कवार ना, किसी किताब में पिछ लिख रखा, किसी इमें ग्राउंड है, तोनों पूचे गए हैं, दोनों को ही ठीक मान रखा है, अब कैसे ठीक माना गया हैं जब pitch पूचा गया था, तो pitch ही था option में, ground नहीं था और जब ground ठीक माना गया था, पिछ नहीं था दोनों मैं से कुछ भी ठीक है एक ही आएगा दो कभी नहीं आएंगे एक आएगा उसको ठीक कर投़ ठीक है ठीक है आगे रैसलींग का क्या एरेना भांड का क्या हो पीट हो गया इसके लावा औरने मंदे बहुत कर न होगा इसके कैरम बोर्ड हो गया इस तरीके के जो गेमस हैं वह अपने पो याद रखने होंगे और इसके अलाव़ जो और भी गेमस अगर ध्यान आते हैं तो उसको हम लोग कर सकते हैं लेकिन में में सामने लिख रखे हैं जो अच्छे-छासे यहां पर यह गेम कहले जाते हैं इंडिया म अब इसका कोई तरीका नहीं है बस इसको बोला जाता है तो बोला जाता है अब study of animals क्या है जूलोजी है खेर कोमन सी बात है पता होगी पढ़ने वाले बच्चों को यह हो गया लेकिन इसके अलावा भी तो होता है सारी के सारी चीज़े सामने लिखी गई है फीजियोलोजी दो बार पूछा जा चुका यूपी के एकजाब में ठीक है और बात करें नेफ्रोलोजी एक बार सवाल पूछा गया है दोनों के सवाल हम लोग देखेंगे इसी वीडियो में पूछे जा चुके है तब ही सामने लिखा हुआ है यहां पर राइटिंग के हाइट को मेजर करने के लिए क्या होगा भाई नोर्मली इन चीटेफ हम लोग यूज करते हैं लेकिन आपर अलग-अलग बाते कर रखें जैसे कि लेंग को किसे ना पाजाएगा भाई स्केल से ना पाजाएगा ठीक है स्केल ही होता है इन चीटे बिक स्केल ही अपने हमें ठीक है एम मेटर उसके लिए करंट कि से मापा जाएगा एम मीटर से मापा जाएगा हुमिडिटी हाइगरोमीटर से ना पी जाएगी भाई अर्थ्वेक सिस्मोग्राफ यह सवाल था सवाल पूछा गया है इन दोनों को मिला कर दे रखते हैं आपर करंट हो गया सिस्मोग्राफ क्या मापेगा वह इस तरीके का सवाल पूछा जा चुका था देखेंगे तब यकीन होगा एनोमेटर विंड थर्मोमेटर टेंपरेचर और स्क्रियू गेज थिकनेस लिख रखा याद रखने हैं अपने को बंड मतलब क्या हो गया कि भई कौंसा टूल किस के लिए है कौन सा टूल किस a में काम आता है यहाँ पर प्रोफेशन की बात है डार कॉर्ट लिखा हुआ अब यह नहीं कि पैंट यूज करते हैं सर तो इस भी नहीं लिखा गया यह पर नहीं भाई में बाते लिख रखी हैं देखो क्या है अब लकड हारा ही थोड़ी यूज़ करता है कार इसको सोको इसके अलावा कोई और भी तो यूज़ कर सकता है ठीक है तो यहाँ पे इस तरीके के प्रोफेशन दे रखें सामने उसके टूल दे रखें में में टूल दे कर्मर के पास प्लव होता है भाई हल होता है उसके पास ठीक है देखा है हमने हैं लेकिन इसके अलावा और भी उसके पास एक्विमेंट होते हैं ठीक ना सेफ के पास क्या होता है नाइफ होता है भाई कुक जो है ठीक है उसका आपने देखा होगा उसके पास क्या होता है नाइफ उसका कॉमन है लेकिन उसके अलावा और भी सारे हो सकते हैं मेजर मेजर हमें देखने होंगे ठीक है मैंने कुछ एक चीजे लिख रखे लेकिन इसके पुछा जा चुका है UP के एक्जाम में, स्कलप्चर के पास क्या होगा, चीज लोगा है, देखेंगे हिंदी में इसका क्या मतलब है, अब वैसे तो इसको छेनी बोला जाता है, बाकी देख लेंगे कि इसको क्या होगा, आगे इंडिविज्वल और उसकी वोईस भी बहुत ब वाली जो चीज है, वो दो बर सवाल पूछा जा चुका है, ध्यान रखना होगा अब इसके बारे में मैं बता जेता हूँ क्या है? ये कुछ एक चीज लिमिटेड लिखर खें, इसके अलावा और भी हो सकती है, भासाहें इनकी ये नहीं हैं, इसके अलावा भी हो सकती है, बताऊंगा कैसे, काव MOO लिखा गया है, ठीक है, लेकिन कुछ किताबों में इसको MW भी लिखा गया है, देखना कैसे होगा, क्या है, क्या नहीं है, मिलती जुलती भासा, उप्षन में एक ही मिलेगी, बाकी, बे तुकी लिखा रख्योंगी, जो दूर दूर तक व्यूस अप्षन के पास नहीं होगी, जैसे कि, अब इसकी MW की भासा है काव थी, पता है काव, ठीक है, गाउं देहात में होती है, कैसे बोलती है, वो भी सबी ने सुन रखा है, कोई भी बच्चा ऐसा नहीं होगा, जिसने गाई की जो भासा है, वो नहीं सुनी होगी, बोली जो है, किस तरीके से बोलती है, वो नहीं सुनी होगी, तो वो लिखा हुआ है, ठीक है, समझ में आगी बाते हैं, वो केस कैसे है ऐसे हैं तो ऑली पर टैना है इस तरीके का बहुत एमस सवाल है पहले पूछा जा चुका है लोएं क्या करता है रोल दहारता है या मा भी लिखा रखा बाल लिख रखा बाल इक्रक अब यह ठीक हो चुके हैं पहले इस ने किसी एक्जाम में इन उप्शन को ठीक माना जा चुका है लेकिन भाई बात है जब यह उप्शन आया था तो उसके अलावा और को यह उप्शन था नीए इसके आसपास भी इस तरीके से अपने को थ आवाज दे रखी है कि कुछ तो लिख रखा कुछ किताब हो में के डबल यू के डबल यू कहीं पर के यूएच के डबलो के डबलो अब ओप्षन आएगा कहीं पर भी तो को यल के लिए इन टीन वामें से कोई एक ही होगा इसके अलावा तीन ऑप्षन ऐसे होंगे जो आस प आउंचे जा चुके हैं इसका बी का भी बड़ा इंप्रोटन्ट है भई ठीक है कभी कबार बजबी ठीक माना गया कभी कबार H U M B ठीक माना गया है चलिए आगे है इंडीवीज्वल और उसकी किलास भी लिख रख़्िया कि कौन सा किस किलास से संबंध रखता है ठीक है ज सामने फिस लिखा हुआ मिलता है इस नहीं है भाई वो मैमल होगा हो और यहीं गल्तियां होती है दो बार हो चुकि है यूपी में यह चीजे लिजार्ड क्या है रेप्टाइल खेर हर कोई कर लेगा रिजार्ड भी रेप्टाइल है उन्दों का ध्यान रखें बहुत बार कौन कहां रहता है हम कहां घर में रहते हैं ठीक है एसकी मों कहां इगलू में रहता है इस तरीके कि यहां पर बाते हो रही है होंगी स्पाइडर कहां रहता है भाई जाल वैब में रहता है ठीक है मकडी का जाला होता है सबीने देखा हुआ बहुत कॉमन सीजे बर्ड गोसले म में रहते हैं बहुत है उसी में रहती है लोयन और गुफा में रहता है दैन हेयर ब्रो में मतलब कि ओर्गोष जहूं कहाँ है जिप्सी कारवा में अब जिप्सी भी देख होगी वह एकनी सॉंग्स में देखिए होगी इसे आसे बर्ट ने लिफिन में लिख रखें इसके लावा और भी हम लोग देख सकते हैं मिल जाएंगे वो कहीं न कहीं पर ही इसके अलावा एक चीज और भी है जो यह आप नहीं लिखी हुई है और वो चीज यह है कि ग्रूप भी याद रखने है अपने को सवाल पूछा जा चुका है एक ग्रूप का अब ग्रूप से मतलब क्या है यहां पर ग्रूप से मतलब सिधा यह एक सवाल ऐसा पूछा गया था पानी का जो जहाज है उसका जो ग्रूप होगा उसको क्या बोला जाएगा भाई बेडा बोला जाता उसको ठीक है, जहाज का बेडा होता है, इस तरीके से, जो गुरूप है वो भी अपने को याद कर नहीं हो, यहाँ पर कोई शवाल पूचा गया था? आगे कोशन वह रख था, कुछ एक इस तरीके का सवाल पूचा जा चुका था, तो वो भी अपने को या रखनी होगी वह हम लोग ढूंड कर लिख सकते हैं आगे हैं प्लेस वेल्यू फ्लेटर अब यहां पर प्लेस वेल्यू फ्लेटर का मतलब क्या है कि बहुत बार क्योंकि जब मैं बता रहा हूंगा लैटर पोडिए सोरी लैटर एनलोगी क्या उतर तो आप बीच में नहीं कि कहा होगा एफ कहा होगा ये किस स्थान पर आ रहे होंगे बस भाई बातें हैं पर हम लोग कर रहे होंगे अचा इसको याद कैसे रखेंगे हम लोग मैं बता देता हूं एक पल के लिए जाधा टाइम दो खरक नहीं खराब होगा है याँ आपे E, J, O, T Y से हम लोग यहाद रख सकते हैं ठिक है और ये कैसे याद रखे कहें भाई यह अपने आप में आता है 5 यह अपने आप में 10 यह अपने आप में 15 यह आ गया भाई 20 विस्थान पर और यह आ गया जी 25 विस्थान पर याद रखना पड़ असान है लड़की का ही नाम है, spelling गलत है, ठीक है मेरे को भी पता है, लेकिन ठीक हम लोग याद रखने के परपस्टेस को याद रख सकते हैं, E, J, O, T, Y, 5, 10, 15, 20, 25, याद रख लेंगे, काम चल जाएगा, A, B, C, D का सभी को पता है, आगे F हो गया, FIX, 6 से याद रख सकते हैं, G की अगर मैं बात करूँ, G में तो भाई मेरे को अपने आप में ही साथ दिखता है, तो मैं साथ हो गया, H की मैं बात करता हूँ, तो H भी हो गया, या तो डिजिटल फॉम का आठ बना लेंगे, थोड़ा से मोडिफाइ करेंगे, एक लाइन उपर, एक लाइन उपर और एक नीचे लगाएगे, तो डिजिटल फॉम का आठ बन जाएगा, ठीक है, नहीं भी है, तो H याद कर सकते ह से कि मैं अपनी बात बता दूँ, मेरा नाम है, मेरे को याद नहीं होता था, शुरू में तो मैं कैसे याद करता था, कि मेरा नाम आठ से शुरू होगा, और आखरी में H-A-P-P-Y, य खांपे खतम होगा भाई, पच्छिस पर, आठ से शुरू, पच्छिस पर खतम, हो गया याद, इस तरीके से हम लोग याद कर सकते हैं, असब मेरे नाम में नहीं है, मदर के नहीं में तो वहां से याद कर लेंगे, फादर के नहीं में तो वहां से याद कर लेंगे हम लोग, ठीक है, H-I, I बहुत कुमन है, I know, अक्सर बोल देते हैं, मैसिज बेसते हैं, हम लोग जम्मू कस्मीर से ही हम लोग याद कर लेते हैं किनेक्ट करके ठीक है न क्योंकि अपने माइन में वो चीज़े फिक्स हैं पहले से जे दस तो के कितना हो गया ग्यारा हो गया बाकिन बात ही कर रहे हैं लोकल एरिया है पूरे का पूरा हूँ तो आपे हम ऐसा भी उसकर देते करें यहां पर षसको याद कर सकते हैं ल की बात करें लारा-बार लारा ही तोबहुत असान हो गया भाई M, M भी याद कर सकते M, M, M में तो खुद ही 3 दिख रहा है 3 दिखा तो इसका नतले भी कौन सा 3 होगा यह तो सुरू का 3 है बीच में 3 दिखा, अंतिम में 3 दिखेगा W में, तो इसमें आते कितने होते हैं, लैटर ही है, उत्ते हो जयगा, protein हो झागा, 24 हो जएगा O, हम लोग याद कर सकते हैं, 15 हो जाएगा Kोई दिखकत भी नहीं है O, 15 है, तो O, 16 होंwritten हो जाएगा क्योंकि बात कर लेते हैं, अच़्या P, Q, को भी होटा है, या तो O, P, को एक साथ याद कर लो या P Q को एक साथ याद कर लो ठीक है? अब P क्यों? ठीक है? कोई दिक्कत नहीं है इसको मैंसे याद नहीं समझ सकते हैं इससे समझ लेंगे P क्यों? अब भाई कोई पूछ ले कि भाई P क्यों? क्योंकि 16-17 दिन हो चुके थे इसलिए P ली अब भाई P के लिए 16 Q के लिए 17 बड़ा सान है P क्यों? क्यों 16-17 दिन हो चुके थे तो 16-17 P का 16 Q का 17 हो गया अब R को हम लोग याद कर लेंगे 18 के लिए ठीक है? कोई बच्चा जिसका नाम रोहित है, रवी है वो यहाँ से याद कर ले योगी R के लिए उतना थोड़ा अशा कोई एक अच्छा सा टम यूज नहीं होता तो हम इसको याद कर सकते हैं S के लिए बात कर लेते हैं S भी हो जाएगा याद कैसे? भाई T20 मैच का फोर्मेट है T20 बिस्कृट है अपने को पता है वहाँ से याद कर सकते हैं दूसरा हम लोग इस तरीके से याद कर सकते हैं अभी आभी फोर्म फिल हो रहे हैं तो हमने फोर्म फिल किया है? जब फोर्म फिल किया है तो साइबर कैफे वाले ने पूछा होगा कि भाई आपकी कैटेगरी क्या है? Journal है, BC है, OVC है, क्या है तो ST, ये भी आया होगा ST, सबसे चोटा सब्ध है जिससे हम लोग याद करके याद कर सकते है T20 है, तो S कितना हो जाएगा? 19 हो जाएगा, दोनों साथ आते हैं हर बच्चे ने सुन रखा है exam देने बैठेगा, तो इसका मतलब उसने form fill किया, form fill किया, इसका मतलब cyber cafe वाले उससे जरूर पूछा कि भाई अपनी category बताओ क्या होगी, वहाँ से हम लोग इसको याद कर सकते हैं, clear है हर बच्चे ने सुना होगा, इसमें गड़बड़े नहीं करेंगे हम कभी भी, clear है T हो गया, अब U को ध्यान रखेंगे, V को ध्यान रखेंगे, ठीक है U, under 21 इस तरीके से में लोग याद कर सकते हैं, ठीक है अंडर 21 इसको इस तरीके से में लोग याद कर सकते हैं, V 22 हो गया अब भाई वी में तो क्या है ये एक लाइन दिखी ये दो लाइन दिखी दो लाइन दो बार इस तरीके से हम लोग याद कर सकते हैं वी वाईस ठीक है ना मैं पहले बता चुक हो तीन दिखा अरे तीन तीन ही बार आएगा तीन एक और तीन तीरहें। दो और तीन तीश इस तरीके याद कर सकते हैं एक्स की बात करें तो एक्स का स्थान हो जाएगा कितना ओ झालियवर हो जाएगा। है पासे खिले हैं पक्का एक्स का स्थान कितना गरेंगा 24 डवलुफेश है तो एक्स का कितना हो जाएगा 2 22, y का कितना है 25 और z का कितना हो जाएगा भई, z का है 26 ठीक है, अब x की बात कर लेते है, x क्या है अब ये x से हम लोग नहीं समझ पारें, लेकिन इससे x से समझ पाएंगे हम लोग, ठीक है ये क्या है, वही comment हम जो कि हम लोग अक्सर चैटिंग करते हैं, फेस्बुक वर्टसप या टेलिग्राम अगारा पर यूज कर लेते है, x अब आज के इससे हम लोग connect करी पाएंगे कैसे, आज का समय इतना खराब है कि x की बात करें, तो आज कल 2, 4 तो x सभी की होंगे, 2, 4 2, 4, 24 हो गया यादी तो, आई यही पर z का स्थान 20 है, ठीक है main चीज जो यहाँ पर ध्यान रखनी है, वो चीज यह है कि u और v में हम लोग करेंगे गलतिया, गलति कैसे होगी वह मैं बता देता हूँ exam time में हाथ काम करेगा जल्दी, अब जल्दी काम करते हो तरफ सीठ पर पता ही नहीं चलेगा कि लिख क्या दिया, u लिखा है या v लिखा है अब लिखा ही गलत है, तो सीधी सी बात उसकी value भी गलत लिखेंगे value भी गलत है, तो answer भी गलत आ रहा होगा इस तरीके से इसमें गलत होगे, तो इस पर ध्यान देंगे हम लोग, u और v में, जैसे तुम लोग लिखते हो, जैसे तुमारी writing है, उसको बड़े ध्यान से देखकर लिखना वो उसी तरीके से चीजे चलेंगे फिर आगे, ठीक है आगे बात कर लेते हैं, अब opposite value से मतलब क्या है, opposite value से मतलब यह हुआ, कि भाई, अगर एक तरफ से, starting से पहले स्थान पर A है, तो पीछे से पहले स्थान पर क्या होगा जो होगे, वो एक दूसरे क्या opposite हो जाएंगे, opposite का मतलब यहाँ पर है, यह भी यूज होता है, बहुत बार यूज भी हो चुका है, बात करेंगे सवालों की तब बड़े अच्छे समझ में आएगा, ठीक है अब opposite value of letters, चलिए A के opposite क्या होगा भाई, Z होगा सभी को पता है, ठीक है, लिखने ठीक है, ठीक है, साथ साथ लिख सकते हैं, नहीं तो क्या करेंगे, A, B, C, D, E, F, G, H, I, ठीक है भाई, और J, K, L, M, N तक लिखेंगे, उसके बाद नीचे से वापिस लिखते हुए आ जाएंगे, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, ध्यान रखेंगे, भाई, बड़ा सीधे ऐसा बनाना है, W, X, Y, और Z हम लोग पहले ही लिख चुके हैं, अब इसको याद रखेंगे, किस से कैसे हम लोग याद रख सकते हैं, तो A, Z हर बच्चे को याद होगा, क्योंकि पहला उदर से पहला A है, अंतिम से पहला Z होगा, इसमें कोई भी डाउट नहीं होगा, तो बड़ा असान है याद रख सकते हैं, याद नहीं हो तो भाई, अज़ाद नाम से याद रख सकते हैं, A, Z, A, D, B, Y, बाय से याद रख सकते हैं, बाय कुनसा ? आधन वाला बाय, मैं किस से लिख़़ रहा हूं? बाय मारकर, तुम कैसे लिख रहे हो, बाय-पेन, जहां पढ़ रहे हो लाइपरे में वहां पर कैसे आ हो बाय उट्टो बाय-कार बाय-मार इस तरीके से, ठीक है? घुडवड़वा मेन फोकुस रहे बार बार में फोकुस रहे अपोजिट पर इसलिए वो कैपिटल में लिखे गए आप लोग भी ऐसे लिखेंगे ती आर एक्स क्रेक्स अब करेक्स भी पता है सभी सभी गोश्य ने बश्पन में कहा रख किये सोया जैसी चीज होती है ठीगना क्रैक्स हो गया कि इस तरीके सामलोग चीज़ वो कनेक करके पढ़ सकते हैं आगे इवी इवनिंग हो गया या भाई कहना में even हो गया even order सुना है ना इस तरीके से हम लोग याद कर सकते हैं electronic vehicle हो गया बहुत अच्छी टर्म है आज कल बहुत फेमस भी टर्म है यह fu 4 हो गया full हो गया इस तरीके से हम लोग याद कर सकते हैं लिखे लेंगे full इसके लावा और भी कोई connecting terms लगती है तो हम लोग उसको जरूर कनेक्ट करके याद कर सकते हैं है हाई स्कूल हो गया ठीक है ना हाई स्कूल हो गया और कोई दूसरा भी देखना जो भी हमें लगता हो गया ठीक है इंडियन रेलवे हो गया बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है इंडियन रेलवे तो वह भी लिख सकते हैं लोग इंडियन रेलवे हो गया जेक्यू जंगल क्वीन हो गया जो अच्छा लगे हम लोग लिख सकते हैं अपना मेन फोकस होना चाहें कि हम लोग इसको याद रख सके उस पर आगे KP यह तो भाई तुम्हारे शहर का ही नाम है कानपूर आ ठीक है यह हो गया ऐन ओ हो जाता है सभी को याद क्योंकि यहां पर एल ओ L O V E Love होता है M N भी हम लोग याद कर सकते हैं Man से याद कर सकते हैं या फिर PM के से याद कर सकते हैं PM मतलब कि नर्देंदर मोधी से याद कर सकते हैं M N N M इस तरीके से हम लोग इसको याद कर सकते हैं ये सारी की सारी चीज़े याद होंगी तो फिर chapter करने में मज़ाएगा अब तक जो था है वो सारे का सारा इसका introduction था इतनी चीजों का अपने को ध्यान रखना होगा एक चीज और मैं बता जिता हूँ कि भाई ये चीज अगर याद नहीं हो तो क्या करेंगे दो या तीन दिन तक हमें ये काम करना है अपने family में जितने भी members हैं उन सभी के हम लोग नाम लिख देंगे और उसके बाद क्या करेंगे उसके ऐसे भी हम लोग letters लिखेंगे और opposite भी का हम लोग काम करेंगे क्योंकि मैंने last slide पे आपको positive भी चिखाया है न opposite भी करेंगे जैसे कि इसकी में बात करता अब मैं इसके revision के लिए कैसे करता भाई अपना ही नाम लिख देता इस पे example के लिए और उसकी place value देखता H का स्थान 8 है 1 है P का स्थान 16 P क्यों 16 17 दिन हो चुके थे 16 17 दिन हो चुके थे Y का स्थान कितना हो गया 25 हो चुका है अब इसमें भी सेम ऐसा ही काम करेंगे अपना नाम लिखेंगे और उसकी फिर practice करेंगे हम लोग H का पोजिट हाई स्कूल या फिर ये तो ऐसे भी कर लो भाई या P सर हो गया AZ अजाद हो गया वैसे खैर याद हो जाकता कोई दिकने KP कानपूर हो गया अच्छा इसको हम लोग एक और तरीके से भी देख सकते हैं एक movie आई थी PK वहाँ से भी हम लोग connect करके याद रख सकते हैं इसको PK ठीक है जे तो PK, PK, by साधन वाला हो गया वैसे इस तरीके से हम लोग याद कर सकते हैं पिर भी नहीं हो, वो सकता फिर भी doubt आएं तो क्या करें, कोई भी इंगलिस के book उठालो एक line है, उसको इस format और पिछले format में लिख के देख लो ठीक है, इतना काम हम लोग कर लेंगे उसके बाद देखते हैं भाई, chapter में क्या के सवाल है चलिए, अवाल लिखा गया है, कब पूछा गया है, किस shift में पूछा गया है सामने वो लिखा गया है, इसमें कोई भी doubt यहां पर नहीं होगा इसके बाद हम लोग बात करेंगे धीरे धीरे type i चीजों की तरह भी चल रहे होंगे तो चलिए, पहले question लिखा गया है, यह main सवाल है कब आया है, यह लिखा हुआ है यहां पर अब इसके में बात करते हैं कि इसको कैसे solve करेंगे यह solve कब होगा, यह तब solve होगा जब अपने को इनकी place value पता होगी अब ऐसा नहीं करेंगे कि exam में rough sheet पर ही लिख रहे हैं पहले A, B, C, D, फिर उसका opposite लिख रहे हैं कब तक लिखोगे और कब तक ढूंडोगे तो paper ही complete नहीं हो पाएगा तो उसके लिए अपने को place value याद होनी चाहिए place value की बात करें E का स्थान कितना है भाई 5 हो गया H का स्थान 8 हो गया ये 22 है ये 19 हो गया ये 13 है ये J कितने होगा 10 J, K, E, J, O, T, Y J 10 पे था ना यहाँ पे वो लिख दिया है तीक है अब वो भी याद है opposite भी याद है तब मजाएगा काम करने में कैसे मैंने देखा इधर पहले स्थान पर E लिखा हुआ है और इधर पहले स्थान पर V लिखा हुआ है ये तो मैंने को याद था मैंने देखा था, कहां देखा था मैंने opposite में देखा था E का opposite क्या होगा V evening, even, electronic vehicle वहाँ से हमने इसको याद किया था ठीक है H की बात करें तो H क्या होगा भई H का opposite बताया था High School, Happy Sir, Honey Singh जो भी है याद कर सकते हैं अब M का opposite बताना है क्या होगा M का opposite में रोको पता है नरेंदर मोदी या Man से मैंने connect किया था तो N आएगा S option ठीक है जिसमें पहले N है दो option मिले गए अब दूसरा भी पता लगा लो दूसरे में देखा J को कैसे connect किया था Jungle Queen से, Jodhpur Queen से Jack and Queen से जैसे चाहिए वैसे हम लोग इसको याद कर सकते थे तो यहापे क्या आ जाएगा क्यू आ जाएगा N क्यू कहा है option number D में option number D मेरा यहापे right answer हो जाएगा बड़े प्यार से सवाल होने वाला था बस मेरे को दोनों चीजे पता हो place values भी पता हो उनके opposite letters भी पता हो और धीरे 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 थोड़ा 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 कही न कई फरक हो रहा होगा वो काम हो लोग यहाँ पर कर सकते हैं बस इतना सही यहाँ पर काम करना है अपने को चलिए अब ये दूसरा सवाल लिखा हुआ है सामने ठीक है बात कर लेते हैं कैसे A B यहाँपे D H लिखा गया है अब यहाँपे लिखा गया है D E तो आगे क्या आएगा वो देखना है अपने को भाई A से D कैसे आया है A का स्थान 1, D का स्थान 4 अगर सर्फ पलस 3 कर दोगे न तो आजाएगा कोई दिखकती नहीं है B से H कैसे आया है B से H भाई B का स्थान है 2 और H का स्थान है कितना 8 हो गया अब यहाँ पे क्या किया गया है यहाँ पर प्लस है किया गया है अभी तो आएगा अब ऐसी बात है तो इसको हम लोग देख लेते हैं अब D का स्थान है यह डी में अगर मैं प्लस 3 कर देता हूं तो यहाँ पर कितना बनेगा D का स्थान ने 4 4 और 3 हो गया 7 तो इसका अपे जी आना चाहिए था अब G का देखा-जी का यहाँ पर कोई option ही नहीं है एक पल के लिए देख लेते हैं B दो था एच था 8 यानि कि पलस का 6 था अब पलस का 6 करेंगे तो E ए का स्थान ने 5 6 और 5 हो गया 11 ग्यारा के लिए कितना आना चाहिए था लेकिन यहां पर जी के है ही नहीं इस बात का लगी ही रहा है लोगी कुछ और तरीके से लगा होगा अब और तरीके से है तो वो फिर अपने को थोड़ा सा भाई देखना पड़ेगा इसमें ठीक है एबी सामने लिखा हुआ है ए बी यहां पर डिफरेंस कितने का है एक किसी का भी डिफरेंस नहीं तो इसका लिए यहां पर जीरो का डिफरेंस है आगे देखा यहां पर इसका दूगना लिखा हुआ है भाई यह चार है यह आठ आ गया अभी तो है चलो ठीक है अब इसकी बात कर लेते हैं यह कितना है ज और इसके सामने पांच लिखा गया है पांच हां बिल्कुल ठीक बाद है च्यार पांच तो यहां पर भी डिफेरेंस कितने का है जीरो होगा अब आगे एक ऐसा ओप्सेंट फीक हो सकता है जो कि इसका आगे वाले लेटर की प्लेस वैल्लू का दुगना जो है वो पीछे तो 17 नहीं यू तो होता ही नहीं है शोला और बीस अलिख दॉसरे बादेंध कितना और चाहिए चार का दूसरे वाले में भाई पहले में डिफरेंस एक का दूसरे में डिफरेंस चार सोरी एक का नहीं भाई जीरो का यहां पर एक नहीं जीरो का भाई पहले में डिफरेंस ही नहीं कितने का है जीरो का दूसरे में डिफरेंस है चार का अगले में डिफरेंस है जीरो का अगले में और 4 का है, गलत होगे, और 4 का है, हाँ, यहाँ पर भी दो अप्सन आ गए, तो इसका मतलब यह हुआ कि कहीं पर कोई टाइपिंग मिस्टेक हो सकते है, क्योंकि दो अप्सन जो है, सेम हो ही नहीं सकते हैं, यहाँ पर, इसी के अलावा, 4DH opposite भी किसी का नहीं लग रहा A का opposite Z होगा B का opposite Y होगा वो नहीं है D का opposite W होगा E का opposite B होगा ऐसा भी कर कोई option या पर नहीं लिखा होगा खेर उससे कोई फर्ग नहीं पड़ेगा तीन possible चीजे हो सकती थी पहली ये difference देखेंगे ध्यान रखें ये ही logic होते हैं कहीं न कहीं दूसरा logic ये होगा कि opposite हो सकते हैं opposite नहीं है और तीसरा logic मैंने बताया था multiply वाला भाई तो तीन logic देखें तीनों नहीं लगे इस तरीके से ये logic अपने को यहाँ पर देखने होंगे magic लिखा हुआ है which कैसे बना होगा वो देखते हैं सबसे पहले इनकी place value पता होनी चाहिए इसका है 13 इसका है 14 तो यहाँ से यहाँ कितना हुआ है प्लस बन हुआ है तो 23 और 1 24 क्योंकि W का बताया तो था 3 आ गया 1 add होगा कितना बनेगा 24 24 का मतलब x अब x से देखो x का यह रहा x का यह रहा यह answer तो कभी नहीं ठीक हो सकते चलिए a से c यह 1 यह 3 अब यहाँ पर प्लस का 2 हो गया तो यहाँ पर i i की बात कर लेते हैं 9 9 में जब मैं 2 जोड़ूंगा तो कितना बनेगा 11 है 11 पर क्या बताये था k x के बाद k कहीं है कि यह करोश जो है वो गलत लगा दिया करोश यहाँ पे होगा x के बाद k है x के बाद k है चलिए जी 4 जी का स्थान 7 जी का स्थान 10 तो यहाँ पर आ गया भाई प्लस का 3 7 और 3 दस यहाँ पर देखते हैं, T का स्थान बताया था 20, 20 जमा, 3, 23, 23 पर था W, W यहाँ है, यहाँ नहीं है, यही मेरा यापका राइट अंसर हो जाएगा, इस तरीके से हम ने को चीज़े करनी होगे, अच्छा, complete की बात करें, complete भी देख लो, 9, 13, यानि कि आगे कितने का difference है, प्लस 4 का, 3, और भाई यह है, 8, तो आगे कितने का difference है, प्लस 5 का, तो difference जो है, वो sequence में है, प्लस 1, प्लस 2, प्लस 3, प्लस 4, और अन्तिम में प्लस 5, इसके अलावा जो difference बन सकते, sorry, series बन सकती है, वो क्या बन सकती है, जो पहले उच्छी जा चुकी है, उसकी में बात कर रहा हूँ, प्लस 1, प्लस 2, प्लस 1, प्लस 2, and so all, करते-करते कहीं तक भी चले जाओ, ठीक है, एम ऐसे ही, प्लस 2, प्लस 4, प्लस 6, प्लस 8, अब उससे जादा नहीं आया कि वहें प्लस 16 कर दो, नहीं, ठीक है न, इतना आया है, भाई च्यार वर्ड थे, sorry, एक ऐसा वर्ड था हो, फिर माइनस 8 हो, तो कब तक हम उसको लिखते रहेंगे, डूढ़ते रहेंगे, करते रहेंगे, वो चीजे लबी हो जाएंगी, तो उसकी तरफ अपने को ध्यान नहीं रखना है, प्लस वैल्यूस ही हमने को ध्यान रखनी है, और उसके बाद लिखने पर कम फोकस होना च करें, भाई, V है, पता चल गया क्या होगा, V का बताया था, दो लाइन दो बार, तो इसका मतलब ये 22 था, ये कितना बताया था, X कितने होंगे, 24, तो 22 से 24, प्लस का 2, तो यहां पर भी बात करें, प्लस दो, पांच और 2, कितना होगा, 7, तो पहले स्थान पर 7 आना ये है 5 और ये है 7, यहां पर भी प्लस दो है, चलिए जी, इसका है 1, एक में 2 जोडेंगे, तो कितना बनेगा, 3 बनेगा, 3 पर आजाएगा, C, G, C कहा है, उप्शन नमबर भी, उप्शन ठीक, उपर निचे लिख रख रख है, ठीक, उसे कोई फरग नहीं पड़ेगा, ये है, प्लस दो आ सकता है, प्लस चार हो सकता है, माइनस एक या माइनस चार तक की बाते भी हो सकती है, और प्लस एक से प्लस चार तक की बाते भी हो सकती है, ये वो चीजे हैं, जो बहुत बार यहां पर, यूपी के ही एक्जाम में, यूज हो चुकी है, ठीक है, आगे हैं अंसर इसका मार्क कर दिया क्या बिलकुल मार्क है इसका अंसर चलिए आगे देखते हैं यह बड़ा important हो गया भाई अब यूपी जैसे exam में ऐसे सवाल नहीं आने चाहिए थे हलाएं कि SSC में पहले एक में यह पहली बात थो दूसरी बात यहां पर पांच लेटर है और यहांपर चार लेटर हो गए अब यह कभीवी लोजिक नहीं बनता कि वहाँ पांच यहां एक कम कर दिया चार आ मगया तो यहांपर दिक्सनरी वाला चप्टर अपना भोत अच्छे से हैं जंबल फॉर्मेट अपने को पता है क्या होते हैं तो ये काम कर सकते हैं आधरवाइज ये सवाल होना ही नहीं था एक्जाम में जिस बच्चे को ये concept पता हैं कि भाई ऐसे भी सवाल आ सकता है वो जरूर कर देता इसको और इसकी किया भी है अदरवाइज ये सवाल हो鐵ी नहीं सकता था अब अर्लि का Aperose it ये नहीं सकता टिल और यह क्या है ये लेट भी तो यहां पर भी जंबल फॉर्मेट है यहां पर भी जंबल फॉर्मेट है अब यहां की बात करते हैं तो यह भी अपने को arrange करना पड़ेगा किलियर होगी बाते पक्का और इसके अगर बात करें option को देखते हैं तो कहीं पर कुछ मिलेगा क्या y, a, h, p, p ip भी नहीं बन रहा कोई meaningful word ही बनेगा फिलाल देखना पड़ेगा क्या होगा यहां पर p, p, y, a, h ओ, happy ही बनेगा यह तो ठीक है भई, यह तो happy ही बन रहा है अब इसका opposite क्या होगा अब यहां पर भी खास बात है खास बात यह है इसका opposite sad भी हो सकता है और d, a, s, b हो सकता है, मान के चलो यहीं दो option आ गए है ठीक है, अब आ गए तो क्या करे भई, कौन सा ठीक करे sad को ठीक कर दे, भई जंबल word का पता लगा लिया, ठीक है इसका तीनों का पता लगा लिया answer का पता लगा लिया, और sad को tick कर के आ गए, यही गलती कर दी हम लोगों ने, गलती क्यों हो गई गलती इसलिए हो गई भाई, क्योंकि sad ठीक ही नहीं है, अपने को answer भी उसी बहसा में देना, देखो, ये भी जंबल था, तो ये भी जंबल था, अब ये भी जंबल है, तो answer भी जंबल होना चाहिए, यानि जिस option में sad लिखा है, वो ठीक नहीं, वो तो गलत हो गया, तो ये format पैचानना है, जंबल वाला ही format का पे होगा, वो हमने देखा, option number B में है, इसके अलावा किसी और में, वो चीज याँ पे है ही नहीं, ठीक है, समझ में आ गया, बहुत important सवाल है, ऐसा सवाल नहीं आता है, बहुत rare किसी एका shift में आता है, और कहां आया है, वो सामने लिखा ह हुआ है, किलियर हो गई बाते, चलें आगे, आगे देखते हैं याँ पे, अब यह से भी सवाल आ जाते है, थोड़ा सा लेंदी हो जाता है, टाइम टेकिंग हो जाता है, लेकिन फिर भी क्या करें, आगर मेरे को पहले का एक अच्छा सा लोजिक पता लग गया, यानि ऐसा लोजिक आ गया, जो लग सकता है, जैसे प्लस दो, प्लस दो, प्लस दो, सभी में लग गया और लग सकता है, तो फिर मैं अंतिम वाले पर काम कर लूँ, मैं बीच पर काम करके अपने समय खराब ना करूँ, ठीक है, समय भी बचाना है, और चीज मेरे को जल्दी करनी है, त एक लोजिक होगा पांके चलो पहले वाले में दो लोजिक लगे दो लोजिक कौन से हैं हो सकता है एक लोजिक हो इसमें कुन सा नॉर्मल वही प्लस दो प्लस दो प्लस दो वाला और एक हो इसमें वो वल या कौन सुनेट का दो लोजिक हो अब यहां पर क्या लगेगा मेरे को नहीं पता या तो मैं दोनों में से किसी एक लोजी को चेक करूं ऑप्शन देखूं मेरा वो ठीक बैठ जाएगा या फिर मैं इसको वैरिफाई करूं तो वैरिफाई करना जादा अच्छा बजाए इसके दो अंसर डूंडे हम लो प्योंकि हो सकता है एक्जामिनर को भी पता हो ये बात और वो इसके दोनों और जो right answer है वो कहीं न कहीं हमको दे दे और दोनों में से हम जल्द वाजी में इसको ठीक कर दें लिए वाला ठीक हो वो कैसे पता चलेगा वह जब हम इस दूसरे वर्ड को वैरिफाई कर लेंगे तब पता चलेगा इतना काम अपने A लिखा गया है तो इसका अगला S का S लिखा जाएगा ऐसा option ठीक होगा जो S से सुरू होगा चलिए जी एक option मेरा right answer होई नहीं सकता कभी बाकी बच गए 3 अच्छा उसके बाद मैंने देखा यहां पर क्या लिखा गया है E को last second पे E लिखा है R को यानि कि last second को R ही रहने दिया है ठीक है तो last second पे क्या है T तो last second पे T ही आना चाहिए था last second पे T है last second पे T है एक option मेरा और eliminate हो गया यहां पर एक काम और भी हो सकता है जो मैं अभी बता रहता है दो लो जी की E अपने आप में एक vowel है वोवल कौन से होते हैं A E I O U और इस सवाल में ऐसा भी हो सकता था कि वोवल को ना बदला गया हो वोवल को सेम रखा गया हो और consonant में पलस 1 पलस 2 पलस 3 पलस 4 जैसी बाते य होने के chances हो सकते थे लेकिन ठीक है उसको हम लोग देखते हैं आगे और इसके अलावा कहीं पर कुछ लिखा हुआ है क्या बिल्कुल सही बात है तीसरे स्थान पर भी सेम लिखा गया है यू तीसरे स्थान पर T है सेम लिखा गया है तीसरे स्थान पर O है तो तीसरे स्थान O, दोनों में ही C में, तो इसका मतल़ दोनों में अलग क्या है, दूसरे वाला, दूसरे का देखा, O से R कैसे आया, ये है भाई 15, ये है 18, 15 जमात 3, चलिए जी, ये है जी 3, 3 से F कैसे आया, 3, 6, कैसे आया है, जब इसमें पलस का 3 कर देंगे, H, 8, 8 में, मैं 3 एड कर दूं, मत तो 11, यानि दूसरे स्थान पर K होना चाहिए, दूसरे स्थान पर K है, और यही मेरा भाई, राइट अंसर हो जाएगा, इस तरीके से अपने को ध्यान रखना होगा, थोड़ा सा लंबा हो सकता था समझाने के परपस से, लेकिन इतनी सारे चीज़े इसमें समझाने ही पड दो competit स्थाहिए, इसको ध्यान रखेंगे भई, वोबल Consonant के भी Logique लग जाते हैं, जैसे मैं इसमें बताया, O को सेम रखता, U को सेम रखता, इस वाले E को सेम रखता, और बाकी सभी को बदल देता, इसमें भी काम कर सकता था, A को सेम रखता, O को सेम रखता, बाकी सभी को बदले जाने चाहिए थे, अगर वो लोजिक लगता तो, आगे इसकी बात कर लेते हैं हम लोग, सेम वही बात है, बड़ा अच्छी हिंट भी है यहाँ पे, इन दोनों को बड़े ध्यान से देखोगे, तो हिंट मिल जाएगी यहाँ पे, और ऐसे सवल बड़े असान होते हैं यानि एस के लिए टी आया है, एस टी बताया था ना, समझ में आ गया, एस टी और क्या है वो, टी टुट बताया था मैंने तो इसका मतलब एस का स्थान कितना हो गया, नाइंटे हो गया, चलिए जी, यानि कि इतना तो कन्फरम हैं कि पहले वाले में भी क्या है, पलस वन, अंतिम में भी क्या है, पलस वन, चलो जी, 16 जमा एक 17 पर Q, 19 जमा एक आखरी बेटी, QT, चलो सभी में यही है, सभी में नहीं, दो अप्शन में सेम हैं, और दो अप्शन इस तरीके से लिखे गए हैं, बाकी देख लेते हैं, O के लिए क्या लिखा रखा है, O के लिए इसन सवाल में, पलस वन यहां पर हो जाएगा, A के लिए B आएगा, B लिखा हुआ है, N के बाद आता है, 14 और 15 पर आएगा, O, तो उप्शन नमबर A मेरा राइटर, उप्शन नमबर C मेरा यहां पर खतम हो जाएगा, समझ में आगी बाते, पूरी सीरीज में पलस वन जैसा लो 11 बार है, तो दो लेटर आगे जो आएगे, वो ऐसे आएगे जो लगाता रहा है, तो इस तरीके से भी हमी सवाल को कर सकते हैं, अब देखा, W, Y लिखा गया है, जबकी होता क्या है, X, Y होता है, तो यह तो अनसर ही नहीं है, Y, Z हो सकता है, W, X हो सकता है, X, Y हो सकता है, 11 बात करता है, अब मैं 11 की बात करता हूँ, 11 में, जब अगर 13 बनेगा, 24 बनेगा, 24 से शुरू होने वाला होगा, और उसके बाद उसके अगला, 24 के बाद आएगा, 25, X, Y, मेरा यहां पर राइट अंसर हो जाएगा, ठीक है, तो यहां पर हम इस तरीके से इसको कर सकते हैं, इसके अलावा यहां पर एक आध बात और भी हो सकती थी, वो क्या होती है, कि A में थो हमने 13 एड कर दिया, लेकिन अगर अपने को T में 13 एड करना पड़ता, U में 13 एड करना पड़ता, V में 13 एड करना पड़ता, तो क्या करत ऐसा होता है इस chapters में ध्यान रखना इसमें coding decoding में यहाँ पर ऐसा होता है भाई series जो चलती है वो चलती है a b c करते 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 x y z और z के तुरंत बाद फिर से a start हो जाता है a b c करते करते x y z फिर से a b c शुरू हो जाएगा x y z a b c x y z इस तरीके की series यहाँ पर लगातार चलती रहती है तो अपने को फिर आगे कहां तक याद रखना है भाई आगे कहां तक ध्यान रखेंगे बड़े ध्यान से सुनना a की ही बात कर लेते हैं चलो a b c d e और f यहाँ तक हम पने को यहाँ पर ध्यान रखना है कैसे ध्यान रखेंगे हम लोग इनकी सभी की दो दो place value याद रखनी है कैसे क्योंकि कोई कहीं लग रहे होगी कोई कहीं a के दो स्थान होते हैं पहला तो पहला a b c d में सबसे पहला य यह है दूसरा कुम सा है भाई 26 पर आगया जैड जैड के जस्ट बाद फीशे कोन आएगा यह तो वही ऐसा मानके चलें कि यह जैड जैड का स्थान है 26 शब्विस के तुरंत बाद क्या आएगा 27 आएगा और जैड के बाद क्या है तो एक दूसरा स्थान है वो क्या हो 31 32 इस तरीके से हम लोग ध्यान रखेंगे ठीक है समझ में आगी बात है अच्छा इसके अलावा जब ध्यान रखेंगे थोड़ा सा हिंट है खैर वो उधना एक्जाम तक याद नहीं रहेगी लेकिन फिर भी थोड़ा है पोजिस्ट करना याद रखें पलस के केस में हमें सब चोटी वैल्यूज ले तकि असान रहे दोर दो चार वहीं पर ही मैं कहूँ अठाई जमा दो तुम कहोगे 30 अब 30 पर क्या आएगा समस्य आए बाई देखना पड़ेगा थोड़ा सा टाइम लग सकता है तो उस केस में क्या करें पलस के केस में चोटी वैल्यूज ले और मैंनस करना सान हो जाए कि आए हूगी और मैंनस टेस माइनस जय कितना होगा 306 भूव दूए मठाथ बोल रूब कि एजमे पर ही अगर मैं और मैं कहुं कि या, सब मारी ऑल्यूज ने कहा जाउडे हो ही तो मजस्य करो झाहि로 उससे उपर नहीं आया, तो अभी तक तो इतना ही याद रखना पड़ेगा अपने को, ठीक है, इससे उपर जाने की चीज़े से संभावना बिल्कुल ना के बराबर है, और होगी भी नहीं, क्योंकि यहीं तक बहुत सारे पैटर्न बन जाते हैं, एक्जामिन नहीं फसा इवी, इलेक्ट्रोनिक विकल, मैन, जंगल क्वीन, जोधपुर क्वीन, जैकेंड क्वीन, आप यहाँ पर जो होगा है न, वो होगा तो अपोजिट, इतना तो कनुफर्म है, डी एफ नहीं सर, आपने बताया था, डी डवलू, ड्यू, मांटें ड्यू, या एफ यू, है, चैस बताया था मैंने, हैपीर सर, ठीक है, हाइ स्कूल, इस तरीके से, तो ये भी नहीं हो सकता, चलिए जी, कोई दिक नहीं, KM, सर, कम नहीं बताया था, आपने कानपूर बोला था, KP, कानपूर, या आपने जब M बोला तो नरेंदर मोदी बोला था, या मैन बोला था तो वो नहीं होगा, चलिए जी, हो गया यह, एक्जाम का है, देख लो भाई, कब पूछा गया है, किस सिफ्ट में है, वो भी है, इतना काम करना था, अब इन दोनों में क्या लोग जीगा, वो मेरे को नहीं बदा, और मैं निकालूँगा भी न, क्योंकि मेरा नसरत वा चुक है, यहाँ पर अपोजिट नहीं है, अंतिम उप्शन में अपोजिट है, आई आर इंडियन रेल वे, और टिक करते आगे बढ़ जाते हैं, काम सिरफ इतना ही करना था, आगे देखते हैं, बड़ा इंपोर्टेंट सवाल है, अब ऐसा सवाल देखा ही नहीं होगा तुम लो सुना है, उसके लावब स्कॉर सुना ही नहीं है, और लोगों है, अब लोगों है, हाफ सेंसुरी जरूर सुनी, लेकिन स्कॉर क्या है, ध्यान रखेंगे, जब भी किसी भी चीज़ को बीस हो जाते हैं, नमबर उसको स्कॉर बोला जाता है, अब यह बहुत डिटेल का सवा सवाल था जर्णल नोलिज के अधारित सवाल था वैसे करही नहीं सकते थे इसकों लोग लेकिन ध्यान रखेंगे दर्जन में 12 चीजे होती है और स्कोर में क्या है 20 चीजे होंगे ठीक है कुछ भी होगा वो स्कोर के अगर बात करेगा तो 20 होगा अब 50 की बात कर लेते हैं 25-10 10 का खेर आके आया गया है दसक होगा 35 का कुछ भी नहीं है 50 की बात करें half century हो जाता है ठीक है न इस तरीके का खेर 50 का भी अब इतक तो नहीं देखा है सवाल स्कोर का देखा था 20 था मैंने वो तुम्हें बता दिया है ठीक है आगे बढ़ेंगे कुवैत दिनार अब कुवै याद है तो है अदर्वाइस पूरा जिक्के का है इसमें कुछ समझाने जैसा है ही नहीं याद है तो है अदर्वाइस नहीं है आगे बात करते हैं यह रहा हो गन वाला सवाल जो मैं बात कर रहा था कि भाई गन का पूछा गया है वो टूल वाला जो सवाल था ठीक है ना मै बस वही बाते हैं यापे, गन का काम क्या है, सूट करना, छेनी का काम क्या है, स्कूप करना, तुराक करना, उदाई करना, नकासी करना, तो इसका काम है भाई साब नकासी करना, अब नकासी क्या होता है, छेनी हाथोड़े से जो चीजे, मूर्ति बगरा जो बनाई जाती है, परामंदिर बनने वाला है उसमें अकसर वीडियो में देखा हुगा रील्स में देखा हुगा कुछ मजदूर छेनी हाथ वड़ा लेकर जो काम करते हैं उसी को नकासी बोला जाता है ठीक है ना मंदिर बहुत बड़ा बन रहा है न्यूज में है देखो कर पता लग जाएगा सकूप क्या है अब यह स्खूब ऐसे लिखा जयान नहीं आ रहा हुट लेकिन पत्थर से छेनिया, थोड़ा से उसको तोड़ तोड़ के काट काट के कुछ न कुछ करने को ही क्या कहते हैं, नकासी कहते हैं, स्कूप क्या है, अब ये स्कूप ऐसे लिखा तो ध्यान नहीं आ रहा, अब मैं बता दूगा तो तो मैं ध्यान आ जाएगा, और वो कैसे यह वही स्कूप है भाई यह यह वही स्कूप लिखा हुआ है यहां पे ठीक है ना समझ में आगी बाते हैं तो यह वही स्कूप हो गया भाई ठीक है स्कूप अब आइस क्रीम के लिए स्कूप यूज होगा के लिए रहे न अच्छा इसके अलावा मैं बता देता हूं तुम्हें एक स्कूप और चीज के लिए भी उज होता है कोईले की खदान से जब हमें या कहीं से कोईला उठा के डालते हैं तो वो भी स्कूप का ही काम होता है तो जो रेल में कोईला कैसे डालता है तो जो रेल में कोईला डालता था जिस हतियार से डालता था उस हतियार का काम भी स्कूप का मतलब यह नहीं है कि यह बना दिया और इस तरीक्य का जो है सरजी ऐसा स्कूप पूटिखता है नहीं भाई वो जो हतियार टालता था जो जिस हतियार से वो kuoyla डालता था रेल के इंजन में उसका काम भी स्कूप करने का योतर सवाल था लेकिन SSC में पूछा है UP में नहीं पूछा है वो होता तो मैं जरूर बात करता उसके ठीक है सुराक के लिए किसका काम होगा ड्रिलिंग का काम होगा ठीक है न और खुदाई के लिए यह आपको पता है भाई फावली वगरा का जो है यूज होता है ठीक है इसके लिए दो चीज़े यूज होते है एक तो फावली का यूज होता है और एक और है अभी मेरे को उसका नाम होता है खुधाई-फुधाई करना सुरा करने के लिए भी लोह पतला साथियार होता है रोड टाइप का आगे से थोड़ा सा पतला होताा हो और if you know पतानीज को क्या बोलते हैं तो वो कामें पे होता है आगे बात करते हैं इंपोर्टेंट है केसर, मसाला, सेव क्या होगा, अब केसर क्या है, मसाला है, सेव क्या है, फल हो गया, असान था, लेकिन मैं कहरा हूँ कि इंपोर्टेंट क्यों है, मुश्किल क्यों है, मुश्किल इसलिए है कि केसर तो मसाला हो गया, ठीक है, केसर क्या हो गया, मसाला हो ग ठीक है ना हिंदे में पता है नहीं उसको क्या बोलते हैं वह है लेकिन सब्सक्राइब डालने के लिए है बैसादियों में तो फैर उसको डालते हैं और वैसे भी कहीं नहीं अगर देखा तो बड़ी अच्छी बाता घर भी तो शैद उतना यूज नहीं करते होंगे लोग और स्टार फ्रूट गूगल करना पिक्टर मिल जाएगा तुम्हें क्या है तो उसका पूरा नाम स्टार फ्रूट है लेकिन वह है मसाला ऐसी चीजों से बड़े गलती करने से बचें जिनके पूरे-पूरे नाम दे रखे होते हैं ऐसा नहीं कि भाई अगर फ्रूट आ तो फल लिए है ओन्हां उसका रखे हिं अपक इसी चोटे-चोटे मसालों के बारे में कि किसी क्वी साले स्वाल पूछा जा चूका है बाई एक्जाम में तो मसाला भी इंप्रोटेंट हो गे अपने पास नहीं कि पटा ही नाओ कि कित ये क्या पूच लिया मसाले में करता हूगा लोंग, उलाइची और ये धनिया, सुख़ा धनिया जो है, इस चोटी-चोटी चीज़ जो हो अपने को पता हुगा है, लेकिन जो बारिक-बारिक है, वो नहीं पता होगा, बतलब कुछ को पता होगा, कुछ बच्चों को है, कुछ लड़के काम करती होगे, तो उनको सहत दे यह रहा भाई, क्या? ये व चीज है जो मैंने खाथा कि किसकी आवाज क्या है? भच्चा रोना करेगा भाई, ठीक है ना, शेर, दहाडेगा, बकरी, मिमियाएगी, बकरी है गाओं दिहाध के बच्चे नहीं सुनी होगी वैसे शेर वालों नहीं सुनी होगी ठीक है क्यों कि उल्लू झागता ही रात को है अब रात को हम लोग सो जाते है तो वो कोर्णीनेशन ही नहीं हुआ होगा कि हम उसको जो कभी सुन पाएं फिर भी मैंने बता दिए है धड़कना अब ये क्या है भाई दिल का ही काम है धड़कना तो वो दिल के बारे बात कर रख्यों थी तो वो धड़केगा ठीक है का का कौन करेगा भाई कोवा करेगा पता ही आप लोगों को दहाड़ेगा कौन सेर दहाड़ेगा चीता दहाड़ेगा इस तरीके की जो बाते ह वह सारी कि सारी मैंने संधा दिया ओपने साइड में वी के तोर पर लिखे लिए बाकी मैने स्टार्टिंग में भी समझा दिया था ठीक है यह रहा वो कंट्री और कैपिटल इंग्लेंड की कर पाओगे नहीं है तो नहीं कर पाओगे कब पूछा गया है यह भी सामने लिखा हुआ है तो तब अगर याद था तो क्या होगा नहीं है तो नहीं क्या होगा बंगलदेश की कैपिटल क्या है भाई डाका होगी है चलिए अब इसकी बात कर लेते हैं ठीक है निम्बू जो ह है वो खट्टा है तो ice cream क्या होगी वो यहां पर दे रखा है अब यह थोड़ा से important सवाल है important क्यों है क्योंकि यहां पर option ऐसे हागे भाई ठीक है ना तो कभी कबार state exam में ऐसे भी option हो जाते हैं मिलते जुनते से यह नेंबो तो खट्टा है वो कर देंगे हम लोग बता देंगे लेकिन आइस क्रीम के लिए क्या बता क्योंकि पहला यह ऑप्शन ठंडा डाल रखा है अब नीचे तो बच्चा जाए गए निवह तो पहले को टिक कर देगा ऑइस क्रीम जो है ठंडी है ठंडी है असकी है नामसे पता चल रहा है कि आई सही यह निगी बरफ है तो ठंडी लेकिन याप पर वो पूछा यह पोग्हां है नीपनू को डेस्ट कैसा है के क्टा है आइसक्रीम का टेस्ट का थंडा है थे तो बात यहां पर है नहीं तो यह भी मिरा नहीं हो सकता दूद अब आइस क्रीम दूद से बनी है कि हाँ दूद से भाई आइसक्रीम घर पर हम लोग जो बनाते हैं तो अगर किसी चिफ्ट में वह अंसर उपर उता तो उससे टिक नहीं करते हैं लो निम्बू खटे से ती ती बड़े ध्यान से करने वाला सवाल था यह जल्द वाजी में इसको टिक करके हम लोग गलत नहीं कर देते हैं आगे देखेंगे घी वनस्पती अब यह भी इंपोर्टेंट हो गया इंपोर्टेंट क्यों हो गया क्योंकि गाउं देहात में ऐसा ही है पता होगा बच् आगजीक्ट उहा चाहता है अगे यहां पर देखनेऐ वाली बात थी घी तो घी है सबी को पता है घरों में वह अगयों में कि जब घी की quantity बढ़ानी हो तो उसमें वनस्पति डाल लिया जाता है, मिलावट करनी हो तो, घी में अगर मिलावट करनी है तो वनस्पति डाल दो, नहीं पता चलेगा, ऐसे ही दूद में मिलावट करनी है चाय डाल देंगे क्या, नहीं, दूद में मिला उट करनी है तो पानी ही डालना पड़ेगा अब ये बड़ा अच्छे समझ में आ गया लेकिन ऐसा सवाल पूछे ही जाने लाइक नहीं था कि मिला उट करके क्या बनेगा कि सवाल जा चुका है और चैट-एकर में या नहीं बात करनी भासपाइस उसको क्या कहते है पुछा गया कि सुम Και होता है और यह जो term है वो कहां पर use होगी? वो kidney के लिए use होगी, यालिकि जो kidney के बारे में कहीं बात हो रही होगी, तो वहापर यह term जो है use हो रही होगी. इसके अलावा बात कर लेते हैं, यह सारी के सारी चीज़े हम लोग ने देखी हैं, अब बात करते हैं, नंबर एनलोगी में क्या होगा? जब सवाल इस तरिके से पूछे जा रहे होगे, ठीक है भाई? अब इसके अगर हम लोग बात करते हैं, तो अच्छा सवाल है यह, दो, आठ, तीन के बाद यहां पर क्या होगा इस तरीके से? तो भाई तीन के बाद किसी का पुछल लगा रहा हुँ किसी का 12 भी अंसर आ सकता है अकर मैं अभी बताउं लोजिकर ना बता हूं तो बाय बाले का भी अंसर 12 ठीक है और नो की बात करें नो नहीं 27 वाले का भी अंसर जो है वो भी ठीक है आप तो इसके इसके लिए कैसे ध्यान रखेंगे वह लो इसके लिए थोड़ी सी टेबल है वह अपने को थोड़ा सा याद रखनी होगी एक मतल़ सीक्वेंस है टेबल में एक सीक्वेंस है वह ध्यान रखना हुगा तब से पहले अपने को देखने प्राइम नंबर ठीक है तो प्राइम नंबर ध्यान रखने होगे पहला लोजिक जो लगे का हुए आप प्राइम नंबर का लोजिक लगता होगा ठीक है यानि कि जो अपने आप से भाग होंगे एक से भाग होंगे और किसी से भाग नहीं हो रहे हो करोंगे इसके अलाव की में बात कर लेता हूं स्केयर स्केयर के जईस्ट बाद अपनेको क्यूब देखना होगा सिक्वण्बंस न 설 यह direct है मैं पहले स्केयर दे हूं उसके बाद मैं क्यूब होगा कि भाई मैं बात कर रहा हूं multiply divide वाली बात कर रहा हूं मैं plus minus वाली बात कर रहा हूं जैसे मैं इसकी बात करूं अलग नहीं है इसके अलावा illogical जैसी चीज़े भी यहां पर देखी गई है यूपी के exam में illogical pattern बात करेंगे कौन कौन से सवाल आए हुए है खैर वो जब पढ़ेंगे तब उसकी बात करेंगे हैं हम लोग अब इसी example के अगर मैं बात करूं इसी example को अगर हम देखें है 2 का square 4 होगा वह नहीं लगा क्यूब की बात कर लेते है दो का क्यूब है तो 3 का क्यूब कितना होगा अब की यहा पर 27 हो जाएगा ठीक है इसी के साथ एक से क्ई और बताओंगा यहां पर जो पर आपने को करनी होगी महनत अपने हिसाब से वह क्या है एक से बास्ता की बात कराऊ ना नॉर्मल एक से दस तक तो होने चाहिए बीस तक कर लोगे तो बहुत अच्छा उससे सब्सक्राइगी नहीं लेकिन ठीक है इतना तो अपने को करना पड़ेगा ही पड़ेगा तभी चीजे जो हैं सही हो रही हो अब यह मैराफन टाइप तो ऐसा नह सब्सक्राइगा के लिए होगे बाते इसका एक अंसर के गर मैं बात करूं यह भी मैं मैंने वह सी समझाई नहीं है मैं चीज़ की यह भी हो सकती थी और वह यह कि गुना तीन प्लस दो यह भी तो ठीक है भाई इसमें को गलती थोड़ी है यहां पर भी कर सकते थे तीन गु सीक्वेंस तो भाई अपने यही रहेगा केलियर है सीक्वेंस को भी मैं बता जता हूं सीक्वेंस को तो फोलो करेंगे हम लोग लेकिन ध्यान रखना यूपी का एक्जाम है सीक्वेंस भी है लेकिन फिर भी एक्जामिनर अपने हिसाब से कुछ भी ठीक मान सकता है अपने ह सवाल के एक से ज़्यादा अंसर हो सकते हैं नंबर एनलोगी में किलियर हो गई बातें लेकिन सीक्वेंस को फॉलो करेंगे अधिकतर सवाल सीक्वेंस के मानना चाहिए क्योंकि सीक्मेस से ही कहती है उसका इसाब से प्रीविस एर में सीक्मेस उसने यही फोलो किया है लेकिन अगर वह अड़ जाए कि भाई मैं तो बारा वाले को ही नंबर देगा कितना कुछ भी अब्जेक्शन लगा लो कितना कुछ भी कर लो वह 27 की तरफ देख के रिए चलिए आगे लिखा गया है कि अब नंबर सोस्की बात कर रहे हैं मोग ठीक है ना इसकी नंबर इसमें लोग इग इंपोर्टेंट सवाल बताता हूं इंपोर्टेंट किस तरीके से हो गया है यह important इस तरीके से है, ऐसा सवाल exam में देना वैसे ही वो time taking है, अब उसने exam में देर खा है भाई, तो मैं करा रहा हूँ इसको 2019 में उसने पूछा है, otherwise, ऐसा सवाल देने का कोई तुक नहीं था, कोई मतलब नहीं था, कोई logic नहीं था, कैसे? सीधी calculation बताता हूँ है, इन दोनों को आपस में गुना करोगे तो बनेगा एक, 32 को किस option के साथ मैं गुना कर दूँ, कि वो एक बना दे, यह है भाई, इसका मतलब, ठीक है, समझ में आगी भाई बाते है, पक्का, तो 32 को अगर मैं इसके साथ गुना करता हूँ, तो one बना दे अब यह समझ ही नहीं आ रहा हूँ, यह है क्या, चल क्या रहा है आपे, कैल्कुलेटिव है पूरा, है तो है, बता दिया बैरे क्या लोजिक लगाओ, important इसको लगाया है, कब का है, वो सामने लिख रखा है, answer उसका वो होगा, answer उसका वो होगा, अब इतना कैल्कुलेटिव बना दो, 5 बना दो, 8 बना दो, क्या 8 तक कैल्कुलेटिव करेंके, क्या हम इसको, बोलेदा, 17 बना दो, अरे 17 तक क्या पता, कितनी कैल्कुलेशन हो जाएंगी भाई, तो तक कहा तक से करेंगे, वो तो टायम खराब करने वाली बात है, लेकिन exam में दे रखा ऑसने, तो मैं है हेसे है हैं नहीं है और यह पर 21 को सोड़ दे तो कोई और सकेर भी नहीं लिकर कर यह सकेर नहीं है लोग अगर तीम चीज़ नहीं ऊपर बात में स्सीक्विंश डरत एक् physics गया होगा आपक़ एक सबुनातथ कर दो और उस से मि Remote दो तो तो और जाएगा भई 40 21 गुना दो 42 42 माइनस दो 40 27 गुना दो 52 52 माइनस दो 50 16 गुना दो 32 32 माइनस दो 30 30 मेरा यहां पर राइटन सर्फ हो जाएगा कोई दिक्कती नहीं है क्या है mathematical operation mathematical operation का मतलब भी क्या होता है सर जी पलस नहीं divide multiply प्लस माइनस और यह होता है भाई इसका मतला ठीक है जी चले आगे चलिए भाई यह रहाँ सवाल और 23 है 8 लिख रखा है 34 है क्या होगा बहुत important सवाल ठीक है illogical pattern है भाई यह illogical pattern जो मैं बता रहा हूं कितना भी कुछ भी जोर कर लो तुम लोग नहीं निकाल पाओगे 23 से 8 कैसे बना है यहीं काम कर रहे होगे कितना कि भाई 8 गुना 4 तोरी 8 गुना 3 आठ तिया 24 माइनस ए याने कि गुना 3 माइनस ए कर रहे होगे तो यहाँ पर क्या होगा इसर जी एक्स गुना 3 माइनस ए करके कितना बना दें 32 बना दें एक धारा जाएगा तो कितना हो जाएगा एक्स गुना तीन बराबर 35 हो जाएगा क्योंकि माइनस काई की दाया के पलस हो जाएगा और ये एक्स बराबर 35 बटे तीन और 35 बटे तीन exact हो नहीं रहा कितना भी कुछ भी कर लो ऐसा option ही नहीं है दूर दूर तक फिर क्या करेंगे अलग लोगिक जू है यहां प्रम बता देता हूं तुम्हों लोगों को अब इस सवाल के अगर हम बता करते तो इस सवाल पॉória को को इस तरीके से दे रखा है, सवाल को, ठीक है, तो ये दो एक बन गए, यहांपर point आ गया भाई, और 3.4 और आगे भाई, question mark यहांपर लिखा हुआ है, अब दूसरी में क्या दे रखा है, दूसरी में सेम ऐसा ही दे तीन, तीन तिया नो, तीन तिया नो, तो नो गुना नो, 81, 81 जो है यहाँ पर राइट अंसर हो जाएगा, ठीक है, समझ में आगी, दोनों में से पता नहीं भाई, language क्या रही होगी, वो देख लें तुम लोग क्या रही होगी, लेकिन मैंने बता दिया कि लोजिक इतना अच् क्या गया है, अब ये power 4 है, जल्Дी कैसे करते, अगर 3 का क्यों पता होता है, क्योंकि 4 का मतलब क्या है, 3 को 4 भार गुörग करना, अपने आहाम है, भाई 1, 2, 3, 4 ठीक है न, और अगर 3 होता, तो 3 के नो, तो इसका मतलमी आपके क्या होगा, एक बार और उसको 3 के साथ, sorry, 27 27 27 को एक बार और 3 के साथ गुना करेंगे, 27 गुना 3 कितना होगा, 81, 81 में अपना भाई, टिक कर देता, ठीक है न, समझ में आगी बाते, इस तरीके से अपने को वो याद होंगे, तो बहुत अच्छा यहां पर रहने वाला है, अब इसकी बात करते हैं, प्योर कैल्कुलेटिव हैं, वो इस तरीके से हो रखी है, कि 3 प्लस, 3 प्लस, 3 नहीं, 3 प्लस, 10 ठीक है जी, और इसको किस के साथ गुना कर रखा है, 3 प्लस, 3 के साथ, और वो कितना बना रखा, 78, 10 और 3, 13, 13 गुना अच्छें, 78, 5 प्लस, 10, 15 हैं, और 15 हैं, वो किस के साथ गुना कर रखा है, भाई, अब यहाँ पर भी दो बाते हो सकती है, कौन-कौन सी, एक तो यह हो सकती है, 5 में 3 एड़ कर दे, एक ही हो सकता, 5 में 5 एड़ कर दे, ठीक है न, क्योंकि यहाँ पर वो चीज सेम लिखी गई है, यहाँ और इसी वज़ए से यह point जो है, और यह question जो है, वो important होगा, क्योंकि यहाँ पर दो calculation मेरे को एक साथ करनी पड़ेंगी, ज्यान रखे करनी ही पड़ेंगी, मजबूरी है, करेंगे ही करने हैं, भाई, जो अच्छी लगती हो दोनों में से, वो पहले कर सकते हो, ठीक है न, म मैं यहाँ पर देखता हूँ कि तीन और तीन, तो मैंने यहाँ पर देखा कि पांच और पांच कितना हो जाएगा भाई, दस हो जाएगा, पचास गुना दस, डेड़ सो, डेड़ सो मेरा option में नहीं है, इसका मतलब यह calculation यहाँ पर नहीं हो रही है, इसके बाद फिर यहाँ आगे बात कर लेते हैं, 82 और 64 यहाँ पर लिखा गया है, 92 और question वार यहाँ पर लिखा गया है, अब इसके अगर हम लोग बात कर लेते हैं, तो 64 का मतलब तो यह हो गया भाई, सीधा सीधा 8 का square हो गया, ठीक है, हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि square ही आना चाहिए, तो किसका स्केर आ सकता है 81 आ सकता है यहां पर क्योंकि इसके अलावा एक ये भी तो स्केर दे रखा है ये भी तो स्केर है ये भी तो स्केर है ये भी तो स्केर है तीनों स्केर दे रखें कुछ भी आ सकता है अपने पास तो स्केर अपने को देखाना है फिर यहां पर क्या आ रहा होगा अब देखते हैं इसमें तो यह है जी 8 का स्केर 64 हो गया यह क्या है यह जी 9 का स्केर प्लस एक दे रखा है यहां पे अब इसकी बात करें यह किसी का स्केर है ही नहीं 91 किसी का स्केर ही नहीं तो फिर यहां पे और क्या हो सकता है तो स्केर भी देखा असा एक कम यह भी देख सकते हैं यहां पर क्या है बड़ा नंबर यहां पर क्या है चोटा नंबर यहां पर है बड़ा नंबर अब इससे चोटा नंबर ही आएगा पीछे इससे चोटा नंबर इतना तो confirm हो गया कि 100 नहीं आ सकता बाकी कुछ नहीं कुछ आ रहा होगा इसके अलावा difference देख सकते हैं हम लोग difference मैं को देखा मैंने देखा भाई 82 में से मैं अगर 64 माइनस करता हूं तो मेरे पास कितना बनेगा इधर से carry लेंगे कितना बना देगा प्रस्ट साथ 74 झार पर अबाइण सरने इसके अलाव अखर हम लोग बात करें यहां पर क्या लोजिक नहीं रहा होगा चलिए इसके अलावा जब हम पहला लोजिक मैंने बताया वो देखा नहीं लगा ठीक है जी दूसरा मैंने बताया लगा के देखा नहीं लगा ठीक है जी तीसरा भी बता दूँगा लगा के देखेंगे नहीं लगेगा करते करते जितने possible logic हम लोग वीडियो में cover कर रहे होंगे वो जब सब कुछ लगा कर देखोगे तो एक logic लगी कहा है यहाँ पे वो जो calculation वाले है वो साही फेल हो जाएगे कौन सा लगेगा 8 यह जो 2 नहीं है जी यह 2 नहीं है यह 8 की power 2 है यह 8 का square कितना है जी 64 है यह 9 बानवे नहीं है जी यह 9 की power 2 है यह 9 का square है 9 का square कितना होगा 81 होगा 81 यहाँ पर अपना right answer आ जाएगा clear हैं बाते पक्का ना समझ में आ गया और इसी के बाद फिर हम इस सवाल को कह सकते हैं कौन सा सवाल था वो कि यह भी 23-8 ही रहा होगा यानि इस वाले format की भासा वो नहीं रही होगी point वाली क्योंकि यहाँ पर भी उसने logic उसकी उसकी power दे रखी है पहले digit बाद वाली उसकी power है तो यहाँ पर भी आगे ऐसा ही यहाँ पर उसने कर रखा है पहला जो digit है वो और पीछे वाली जो है वो उसकी सामने वाले की power है पीछे वाली जो digit है वो सामने वाले की power है इस तरीके हैं यहाँ पर चीजे use की गई है चलिए आगे बढ़ जाते हैं यह भी अपने आमें बड़ा important सवाल हो गया भाई यह भी अपने आमें pure calculative सवाल है यहाँ पर ठीक है ना इसको भी करेंगे हम लोग करने से पहले एक चीज जो यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ वो चीज यह है कि भाई यहाँ पर हम लोग वो देख रही होंगे जो कि किसी ना किसी का scare और cube हो सकता है क्योंकि मैंने बताया था तुम लोगों को कि scare और cube कि अगर हम लोग बात करते हैं तो यह अपने को कहा तक याद होने चाहिए यह अपने को scare बताए है मैंने आपको 20 तक कर लो या 25 तक कर लो कि तो बहुत अच्छी बात है क्यों बताया कि 10 तक तो होने चाहिए लेकिन 20 तक कर लो तो बहुत अच्छा रहेगा अब यह 20 तक वाली बाते हैं ठीक है कैसे है मैं बता देता हूँ अब लोजिक कोई ऐसा खास लोजिक आपे है नहीं बहुत गटिया लोजिक देख है इस सवाल में क्योंकि सवाल कूछा गया है तो कौराना मजबूरी है बाकि ऐसा सवाल होना ही नहीं चाहिए था यह क्या है भाई यह चोधैं का स्केर दे रखा है और आगे दे रखा है 13 का स्केर ठीक है समझा गया अब किसी भी चीज जगा स्केर निकाल लो 2744 किसी का square है ही नहीं इन option वालों का तकर किसी का कुछ है ही नहीं वो समझ में आगी बात जब पहला square है दूसरा square है तो यहाँ जो तीसरा था वो भी square होना चाहिए था लेकिन examiner ने मैंने नहीं भई examiner ने ऐसा ही गंदा काम किया कि यहाँ तो उसने पहले वाले में तो उसने पूछ ले नहीं कि पहले pair में तो उसने पूछ ले square का logic और अगले pair में उसने cube गब दे रखा है अब 20 तक के cube याद होते तो पता होगा कि यह किसका cube है भाई यह किसका cube है यह अपने आप में 14 का cube है है तो आगे कितना होगा यहां पर अब 13 का क्यूब आना चाहिए था अलाकि एनलोगी इस बात को इस लोजिक को बिलकुल भी मानने नहीं करती है यह चेप्टर ही इस सब बात को मानने नहीं करता है लेकिन सवाल दे रखा है तो कराना मजबूरी है ठीक है न क्योंकि जब लोजिक है तो भाई हर जगह आ तो क्यूब का लोजिक दे वो यह हर जगह स्केयर का लोजिक दे क्योंकि एनलोगी यही तो कहता है जैस क्यूब अपने को पता है तो हम लोग कर सकते हैं otherwise हम लोग यहां पर नहीं कर पाएंगे और इसी का मैं इसको इस तरीके से छोड़ रहा हूं सवाल को क्योंकि करना है तो अपने को सीखने पड़ेंगे ठीक है समझ में आगे बातें करके ही बताना पड़ेगा अपने को 13 का क्य अगे जहीं चलें याँब यहाद होने चाहिए यसे में कहा है 1 से 20 तक कर लो बहूत रहेगा भाई काम चला लगे हमठो ठीक है चलें आगे आगे दे रखा है यहांपे क्या है बहुत अछी बात है यहांपे आसान है 20 तक के मैं स्किया की कहा था कि 20 तक में काम चल जाएगा तो 20 तक की ही बाते हैं या पर ठीक है ना 15 उसके बाद अगर मैं 15 का स्केर कर देता हूँ तो अनसर आजाएगा जी 225 उसमें एक जोड़ दो आगया आगे किसकी बात करते हैं यह रहा भाई किसके स्केर में एक जोड़ने पर 60 आएगा किस नंबर के स्केर में एक जोड़ दो तो पैसट आएगा सीधी सी बात है आठ आठ का स्केर 64 एक एड़ किया पैसट तो इधर आठ आ जाएगा हो गया सबल खतम असान था कोई दिक्कत वा ulse-210 क्या प्राइम नंबर तो हैं नहीं 110 किसी का स्केर नियकर लakने बताया था तो भाई 10 से एक sudah 110 सीधा दीखरा मेरे को गुना 11 हो रखा है तो मैं किस नंबर को 11 के साथ गुना करूँ कि मैं 132 बना दूँ इस नंबर को 11 के साथ गुना करूँ कि मैं 132 बना दूँ इसके भी दो तरीक्के हो गए कैसे मैं बता देता हूं तुम लोगों को मान के चले मेरा कोई नंबर है ए को मैं 11 के साथ गुना करूं और मैं कितना बना दे 132 बना दू पहला तरिक्का तो मेरा ये हो गया अब इसी का ही दूसरी बात है 11 को इधर ले जाके डिवाइड कर दो तो दूसरा मैं ये भी कह सकता हूं ए पाने के लिए मैं 132 को 11 से डिवाइड कर दू अभी कहने को तो ये दो अलग-अलग लोजिक हो गए लेकिन मैथ की भासा में ये लोजिक ये की है कैसे भी निखिलो अंसर्च में निकालना है कर सकते हैं तो इसरे जो अपना भाई राइट अंसर कितना आ जाएगा 12 गुना 10 करेंगे के साथ 13 गुना में 12 करता हूं तो 130 और 26 में को करना होगा 156 बन जाएगा 156 यहां पर मेरे राइटन सरा जाएगा उप्सन नमबर भी सीधे कैलकुलेटिव है मैं कैलकुलेटिव ही मतलब की टेबल के है तो टेबल भी भाई 20 तक याद होने चाहिए वो भी कर लेना आगे है असान सवाल है केक और ओवन अच्छा यह भी भाई सेर वालों के लिए असान है गाउम वालों के लिए हो सकता है यह भी मुश्किल हो अब केक ओवन ओवन क्या है कि ऐसी चीजे जिसमें केक बनाया जाता है जैसे कि सबजी बनाने के लिए प्रैसर कुकर चाहिए ऐसे ही केक बनाने के लिए ओवन चाहिए ठीक है ना तो केक किसमें बनेगा ओवन में बनेगा अब जिसको पता है उसको पता है जिसको नहीं पत है तो इस तरीके के Mayo का बड़तन है यह स्टी टरीके से यह भी अग तरीके से किसी मेटिल का बरतन होते हैं तो व writers चाहिए कि बिल्कुल चाहिए को कर चाहिए क्या नहीं चाहिए है चला यहLes करनी थी लेकिन उसके अलावा अपने को अपने इंडियन स्टेट की भी याद रखनी होंगी ठीक है अपने इंडियन स्टेट की भी याद करनी पड़ेंगी और इनकी खास कर याद करना है जो seven sisters हैं इसमें अक्सर बच्चों को confusion हो जाती है अक्सर इसमें confusion मिलेगी ही मिलेगी तो इसको जाहन रखना, मेगाले की capital क्या है, सिलोंग है, नागालेंड की capital क्या होगी, कोहिमा होगी भाई, इसको बड़े ध्यान से करना, इसमें confusion होती है बहुत बार, उसको जरूर सॉल्व करना, बाकी जैसे कि इंडिया की map के अगर बात करें, रफली में अगर मैं इसका map बनाओं, तो कुछ ऐसा बनेगा, यह जो पार्ट है, इसकी ही capital अपने को याद होने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकते हैं, बाकी सबी की हम लोग पता कर लेते हैं, याद रख सकते हैं, नहीं भी याद होगी, तो भी एक अंदाज्जा हो जाता है, उक्शन से कि भाई, वो हो होगी या या यह होगा, लेकिन इसमें हम लोग फस जाते हैं, इस चीज़ से थोड़ा सा बचना होगा आपने को, चलिए, यह फिर से कैसा ही सवाल आगा है, जो मैं पहले करवा चुका हूँ, वो मैंने score वाला जो सवाल कराया था, ठीक है न, तो so, एक वर नमबर लिखा ग करते हैं, यूज करते हैं, इस वर्ड को ठीकर तो उसकी बाद कर लेते हैं, तो, थो सालों का समूह क्या है स्ताब दी होता है, ठीक है न, siya क्या क्या कर रहे होंगे, एक मिर्ट ये स्लाइड नंबर है पचास, ग्रूप का मैंने बताया था कि भाई ग्रूप का अपने को थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, ये रहा हो, तो ग्रूप का अगर ध्यान रखने के लिए मैंने बताया था, तो ऐसा भी कर सकते हैं, कि जहाज का बेडा हो गया, नहीं, इसको गुरूप बोल देना, मतलब कि देख लेना, क्या बोलता है वो दिन दे में तो, वो क्या है, स्ताबदी हो गया, ऐसे ही, साथ दिन का सम्हूँ जो है, वो क्या हो गया, भाई सफता हो गया, ठीक है, और पंदरे दिन का क्या हो गया, पखवाडा हो गया, इस त इस त तरीके से अपने जो चीजे हैं वो थोड़ा सथोड़ा ध्यान रखनी होगी 10 साल होगा दशक हो जाएगा ठीक है न इनीको अपने को थोड़ा सथी हण दखना होगा अब इसमें जो डाउट हो सकता है 이제 30 दिन वाले वो particular किसी महीने की बात कर रहा है 39 आदे तो इसका वो फरवरी की ही बात कर रहा है तो वो फिर हम लोग उससे समझ सकते कि वो exam में कहना क्या चाहता है समझ में आगी बात है लेकिन फिर भी मैंने कुछ प्रेज उनका होगा चीक है बता दिया दस के लिए दस तो कुछ होई नहीं सकता क्योंकि दस तो है ही क्या भई दस तो कुछ होता है नहीं दस तो एक सिरफ डिजिट है ये किसी का grouping का नंबर ही नहीं है पकवड़ा पंदरा सफता साथ दसक दस स्तो स्ताबदी स्तो हो गया भाई और स्कोर बीस हो गया समझ में आगी बात है स्कोर पहले एक सवाल था मैंने उसमें कराया है तुम लोगों को उसमें देख लेना स्कोर जो हो कितना हो गया बीस हो गया चलिए आगे देखते हैं उल्लू का संबन कैसे है भाई प्लाइंग से अब ये भी एक आउल का सवाल है उल्लू का संबन प्लाइंग से उड़ना से ठीक है ना तो ऐसे ही लेंब का संबन किसे होगा अब लेंब के बारे में बात करें हाँ लेंब का मतलब है अब हिंदी में में नहीं लिखा हो मिलेगा इसमें ठीक है ना अब इसका मतलब पता है कि यह होता क्या है तो तो हम बता पाएंगे अदरवाइस अगर पता ही नहीं है भाई कि वो उड़ता है तैरता है चलता है क्या है क्या नहीं पता पर लगा पाएंगे तो लेम जो है वो उसका उता भाई क्रीडा करना बकरी के बच्चे के जो है उसको बोलते है लेम ठीक है तो वो क्या है उसका काम क्या है क्रीडा करना उड़ना नहीं भाई उड़ नहीं स तलब कुछ हो रहे हैं लेकिन इसको प्राइब ची यहां पर यूज कर रखा है यह बड़ा अच्छा सवाल है भाई फार्मिंग इस रिलेटीड टू मॉन्सून ठीक है जी वैसे ही मार्किट किस से रेसंबंद रखता है मार्किट भाई मांग से रखता है मुल्य से रखता है छूट से रखता है अर्थ व्यवस्ता से रखता है अब कुछ एक ज्यानी इसको भी टिक कर सकते हैं अर्थ व्यवस्ता को ठीक है कुछ एक ज्यानी भाई छूट को भी टिक कर सकते हैं कुछ मुल्य को कुछ मांग को तो यहां पर ऐसा कुछ है ही नहीं वहीं सीधी सी बात है फार्मिंग अच्छी कब होगी जब मांसून होगा अच्छा होगा मांसून अच्छा फार्मिंग अच्छी मांसून बेकार फार्मिंग बेकार खेती बाड़ी होता है ना ऐसा हम अक्सर लीपेंड करेगा इसमें तरह किस तरीके से क्या मांग पर ही निर्बड होगा बागी किसी शीज़ पर नहीं होगा आगे देखते हैं इफजी इस लेलेटेटेट टू 5 6 7 उसी तरीके से ओ पी क्यूज किस तरीके से रिलेट कर रहे हो हुग है इतना difficult है ही नहीं कि इसका नसर ना पता लगाओ कैसे है ए एफ जी पांच छे साथ इनकी प्लेस वैल्यूटे रखी है ओ पी क्यों क्योंकि 16 17 तो चलो इजोती से ओ का पता चल गया पंदर है पी क्यों 16 17 तो पंदरा 16 17 कहां पे है और नमबर सी में यह मेरा राइट अ करना है हर बार यह चीज़े काम नहीं करती है कभी कबार कर देते हैं लेकिन ऐसा नहीं कि हर बार ही काम करेंगी एर प्लेस वैल्यू का लोजिक था सीधा सीधा दिखी रहा होगा आगे पूछ रखा है जी एच आई इस रिलेटिड टू वट जी एच आई निमिलने कि चार आउक्षन में से किस संबंद रखता है वैसा ही संबंद जैसे की आर एस्टी 18-19-20 से रखता है और एस्टी 18-19-20 से रखेगा तो सीधी सी बात है प्लेस वैल्यू है और कुछ भी नहीं है लेकिन फिर यह सवाल क्या पर क्यों है यह सवाल इसकी लेंग्वेज की वज़े से है लेंग पूछा वही है जो हम अब तक कर रहे है थोड़ा से गुमा के पूछ लिया पीछे वाली चीज अब की बार सवाल में पहले चिपका दी उसने इंगलिस में और आगे वाली चीज पीछे दिख रखी है तो थोड़ा सा हो सकता है बच्चे को समझ में आई इसलिए लेंग्वेज बेस की वज़े से दे रखा है तो प्लेस वैल्यू पर ही सवाल जो है वो अधारित है क्या है भाई आर कस्थान अठाराट एस का उन्निस टी ट्वेंटी जी का स्थान साथ एक स्थान आठ और आई कस्थान नों साथ आठ नों और सी राइट अंसर हो जाएग चलिए भाई आगे बात कर लेते हैं बिलो विच इस दा मोस्ट सुटेबल अल्टरनेटिव इन दा प्लेस ओफ कोशन मार ठीक है भाई नीचे कोशन मार के स्थान पर कौन सा सुटेबल उप्शन आये है तर वो बता रख रहा है ठीक है बी के लिए चार है सी के लिए छे हैं इके लिए 10 है समझ में आगी बाते हैं ये के लिए क्या होगा भाई बी का स्थान है दो स्थी का तीन इका पांच सभी का दूगुना लिखर रख है एका स्थान 11 तो 22 लिखा हुआ मिलेगा एम का स्थान 13 तो 13 गुना 26 लिखा हुआ मिलेगा क्यू का स्थान 17 गुना दो 37 ल रखेंगे हम लोग और वो क्या है है कि अधर लिए मैं बता दिता हूँ एक ओग एक और चीज को ध्यान रखना होगा यहां पर एक सवाल ही दे रहा हूं यहां पर खरोगा ऐसा नहीं है कि सेमी सवाल है कैसे कहीं बर ऐसा भी हो सकता था एफ जी को उसने कैसे लिख रखा हो उ इसको लिख दिया 10 इसको लिख दिया 6 इसको लिख दिया उसने 27 झाप नेंगा बताना है ओ पी do F का सेम रखा G का सेम रखा तो P का कितना हो जाएगा Q कितना हो जाएगा 750 हो जाएगा यह हो गया समझ में आगी बाते इसी तरीके से अगर वो लिख देता אח तो क्या होगा वो हम बता सकते थे समझ में आगी बाते ध्यान देने वाली बात यहां पर क्या है और एक चीज ध्यान देने वाली यह है कि पहले वाले को ही दुगना कर रखा है पहले वाले का ही दुगना है तो बी का दुगना कितना होगा दो और दो च्यार हो जाएगा लेकिन इसमें एक लोजिक और भी है बड़े ध्यान से पहले का दुगना दूसरे का दुगना यहां कि अगर बात करते तो यहां पर क्या होगा यहां पर पहले का दुगना जो बच्छा देखके टिक कर देगा उसके गलत होने के चांसिज हैं ओप्सन पर देखना क्योंकि दो लोजिक यहां पर लग जाएंगे कौन सा वोवल कॉंसोनेट के लोजिक लग जाते हैं और यही लोजिक ऐसे होते हैं जो चीजों को मुश्किल बना देते हैं ठीक है इस बातों को बड़े अच्छे से ध्यान याँ पर रखना होगा कभी कबार वो इसका अपोजिट की प्लेस वैल्यू भी दे सकता था जैसे ई जी एफ को वो क्या लिख रखा होता 22 लिखता एफ को भई एफ को यू 21 लिखता जी का अपोजिट होता है टी तो वो 20 दिया है वोगल कोन्सोनेंट को ध्यान रखेंगे अपोजिट की प्लेस वैल्लू को ध्यान रखेंगे अगर आगे चलते हैं यह क्या है यह क्या है अच्छा ठीक है ठीक है यह भाई हम लोगों ने है थी ठीक है वह आगे पीछे वोगया वो देखे लें तुम लोगो को ठीक है ना यह मैंने करा ही दिया यह करा दिया यह रहा वो यह रहा भाई सेम पेर का सवाल सेम पेर का सवाल है ठीक है अब सेम पेर का सवाल है तो सेम पेर में लोजिक कुछ भी लग जाते हैं यहां पर क्या लोजिक लगा हूं बताता हूं तुम बहुत अच्छा लोजिक है यहां पर कुन सा लोजिक है मेरे भाई नहीं बताता हूं तुम लोगों तीन लिखा हुआ ह स्टोल है लिखा हुआ है 135 लिखा हुआ है जलिए अब इसके अलावा यहां पर क्या हो सकता है इसको यहां से देखते हैं सिर्फीन क्या है यह यह आपर जो लोगिक है मंए वह बता रहा हूं अब ऐसा स्थान पर वो आएगा जिसमें क्यूब दे रखा हो 81 क्यूब होता है बिल्कुल होता है क्या रिजनिंग में 3 की पावर 4 के स्थान पर यूज हो रहा होगा वह और फिर 9 का तो स्केर होता ही है थोड़ा सानम कन्फ्यूज हो जाते कई बार उसकन्फ्यूजन से थोड़ा सा दें कि दो सेग्ड बचाने के लिए सवाल को गुरत कर दो भई समझें आई बाते ठीक है यह किसी का क्यूब नहीं है 3-4-3 बिल्कुल है भाई साथ का क्यूब है अगर याद है तो भई पता होगा अदर्वाइस नहीं यह अंसर हो सकता है तरह 144 तो स्केर होता है क्यूब नहीं है 256 सर्जी स्केर है क्यूब नहीं है अंसर आगया वाई कैसे पांच की पावर एक पांच है का स्केर 36 साथ की पावर तीन 343 याद करेंगे तो हो जाएगा इसके अलावा कि ट्रिपलेट्स अपने को याद करने होंगे ट्रिपलेट्स बात समझ में आगी ट्रिपलेट्स क्या होते हैं ट्रिपलेट्स वह होते हैं भाई पाइथागोर स्थोर में हमें लोग यूज़ करते हैं यह तीन है यह चार है तो यह आगया जी पांच बेस का स्केर प्लस परपेंडिकलर स्केर प्लस स्केर प्लस स्केर प स्टेट एक्जाम है और ऐसे टिप्लेट आप उस लिए जाते हैं एक्जाम में ठीक है ना तो डारेक्ट देखना पड़ेगा अब उसमें क्या लोजिक लगा होगे अलोजिक तो लगेगा दोनों का स्केर सी के स्केर के बराबर होगा कैसे यह लिख रखा है तीन च्यार अबर होगा या तो काम करूं मैं नहीं अगर मैं को ट्रिप्लेट पता है तो फिर ही सेगिंड्स का खेंगे में मेरे लिए ठीके ना इस तरीके की बात्ते अपने को थोड़ा सा ध्यान रखनी होगी भाई चलिए आगे देखो यहां पर क्या देर रखा है फीजियोलोजी मा बताया था ना कि जो स्टड़ी है किसकी स्टड़ी क्या बोला जाता है वह पढ़ना पड़ेगा तब यह भी बताया था कि फीजियोलोजी पूछा जा चुका है ठीक है नेफ्रोलोजी के लिए बताया थे कि किडिनिका भी पूछा जा चुका है वह मैं पढ़ाई चुका को फीजियोलोजी मानव शरीर के लिए जो है उसकी स्टडी को क्या बोलते हैं फीजियोलोजी बोलते हैं उनिर्थोलोजी कीट के लिए बोलते हैं पक्सी के लिए एंटमोलोजी चट्टान के लिए पैट्रोलोजी डाइनासोर के लिए एंथ्रोपोलोजी भाई टोलोजी के बारे में बात कर रखी यहां पर और आइधिंग मैंने सही पड़ा है पक्सी के लिए एंटोमोलोजी तो नहीं होगा भाई और यह गर हिंदी में होते हैं तो इसको इंगलिस में जाद अच्छे कर पाता अभी याद नहीं आ रही भाई इनको क्या बोलते हैं पेट्रोजी चत्टान के लिए है क्या आई थिंक तो यहीं होगा पेट्रोलोजी चत्टान के लिए है एंटोमोलोजी पक्सी के लिए कि कुए कि नि Energy कीट के लिए वह वाई एक में देधे तीन owak फिक कन प्यान वार्ट कैंट निकल जाता है तो सही है हाँ यही है भाई पैट्रोलोजी चट्टान का मैं बता तो रहा ही था ठीक है ना बाकी कनफर्म भी मैंने कर लिया है और ओंत्रोलोजी देखना पड़ेगा यार किसका आभी ना भूल गए कुछ एक वात थे कुछ यह इद्धी में लिखा हुआ है मेरा जो मीडिया में वह इंगलीस है और थोड़ी वह तो प्रोब्लम हो जाते उसके लिए माप परें ठीक है ना बाकी देखते हैं आगे क्या है तो यह थे जो भाई जो सवाल है ना अभी हमने जो सवाल देखें वो हमने देखें यूपी पुलिस कोंस्टेवल के लगवग प कुसी के लिए डों के लिए कैसे क्या होगा वह देख लेटे हैं मिल्क ल जी आई जी 13 से बारें मैंनस एक 9 से 7 मैंनस दो 12 से 9 मैंनस 3 मैं कैसे बता रहा हूँ मेरे को भाई याद है तो मैं तनी जल्दी बता पा रहा हूँ ठीक है ना तुम को याद होंगी प्लेस वेल्यू तो ज़रूर बता पाओगे भाई otherwise तुम्हें भी टाइम लगेगा लिखना पड़ेगा वो चार्ट बनाते रहा जाओगे और इस जैसे एक्जाम में चार्ट बनाने वो तुक नहीं है ऐस तार के लिए आम लोग त्यारी कर रहे हैं ठीक है ना ? महाँ पर इयंक इसी ब्यवकुफू जैसी चीजह मत कर देना 11-4, 7 आ गया चलो, 5-4, 1 एक पर होगा ए, एक इस उप्षन में है चलो जी, लास्ट सेगंड पर होगा माइनस 3, 13, माइनस 3, 10, 10 पर होगा J, हो गया भाई सवाल, ठीक है जी, चलें आगे, इस तरीके से अपने को काम करना है, आगे, रिस्क, इंपोर्टेंट सवाल है भाई, इंपोर्टेंट, SSC का तो ये फेवरेट लोजिक है, अच्छा, UP में कब का है, 2021 किसका लो, बताया था ना, SSC का फेवरेट है, और फेवरेट का मतलब SSC ना, हार चीज़ को रिपीट कर रहा है, 2016-2017 के बाद से चीज़े रिपीटीड चल रही है, तो फेवरेट है, इसका मतलब क्या है, बताता हूँ कैसे है यहां पर, बड़े ध्यान से समझना, थोड़ा सा इसको होगे तो पता चलेगा, Q और S, यह माइनस एक है, यह प्लस एक है, 17, 18, 19, 8, 9, 10, माइनस एक, 16, यह नहीं कि हर लेटर का, एक पहले वाला, एक उसके बाद वाला, लिखा हुआ है, वो लेटर खुद नहीं लिख रखा, लेटर से पहला लेटर के बाद वाला, दोनों साथ लिख रखे हैं, फिर अगला लेटर, लेटर के पहले वाला, लेटर के बाद वाला दोनों साथ करके लिखा रखे हैं कैसे ते महीं पर होगा के 10 से पहले आएगा के से पहले आएगा जे बाद में एल ते महीं बात है 19 से पहले आएगा 18 19 के बाद आएगा 20 18 और 20 लिखा होगा बिल्कुल टाइम की बात कर लेते हैं टाइम में क्या लिखा गया होगा 20, S और U लिखा होगा 20 और 21, S U कहां पर है भाई, दो option में, चलिए जी, दो option आ गए, अच्छा अब अंतिम के सेम है क्या, अंतिम के तो सेम है, हम दूसरे को देखते है, I के लिए H, J लिखा होगा, H, J, option number C, option number D भी मेरा गणत हो गया, important है, करेंगे आगे, अगले की बात करें भाई, अगले सवाल में क्या है, ये भी अपने आमें एक बड़ा important सा सवाल यहां पर लिखा हुआ है, और क्या है, 57, 36, 72, अब हाला कि है अपने आमें बड़ा important, लेगिन किस तरीके से है, मेरे भाई, वही बात है, illogical से solve हो रहा है, इस 57, 36, 32, लग ही नहीं रहा होगा भाई, किसी भी तरीके से, लेकिन एक तरीका ऐसा, जिससे इसको answer निकाल दोगे, और वो तरीका यह हो सकता है, कि सर ये भी तीन का multiple है, ये भी तीन का multiple, बतो कि 3 से divide हो जागा, ये भी 3 से divide हो जागा, और 3 से divide होनेवाला ही 15 है, अब तुके किया है सीठीन, बधाता हूं किया है, सातु गुना 5 कितना होगा भाई, इसी सबसुन पांच 35 मैं छमा एक रखा भाई, त्रीस हो गया, सात गुना तो 14 कितना हो जाएगा मैं पंदर हो जाएगा तो उस हिसावर से अनसर तो आपना आ गया, लेकिन इसका जो मतलब था, सवाल को Sol करने का तरीका था, वो बड़ा एक युनीक था, एक दो सवाल का तरीका से Sol करने का वो क्या है, वो बड़ा युनीक है इसको, हमें इसको इस तरीके से करना होगा, ठीक है, समझ में आगी बातें, इसके अलावद जो और भी possible pattern हो सकते हैं, हम वो भी देख रहे होंगे हम वो भी कर रहे होंगे लेगिन इसको इस तरीके से करना होगा हमने क्या देखा भाई हमने को पावर वाला देखा या अपस में गुना वाला देखा कहीं डिवाइड वाला आ रहा होगा तो कहीं पलस वाला होगा कहीं माइनस वाला होगा कहीं स्केर हमने देखा ह है तो इस तरीके की बाते जो है वो यहां पे हो रही होंगे के लिए हैं भाई पक्का समझ में आ गया है न तो बस आगे देख रहेते हैं यह देखते हैं बात करते क्या है कंगारू जोए फीस खास बात यह है तवाल ऐसा ही था अब इसकी हिंदी करों तो हिंदी में कंगारू जोए को जोए लिखा गया था इसको फीस ही लिखा गया था पाफ्ली को सनवार्थ था इसकी भी हिंदी ऐसी थी ठीक है न अब इसकी बात करते इसका राइट अंसर जो है वो क्या होगा फ्राइव होगा राइए अब यहां पर क्या है कंगारू जोए अब फिस तो फिस खाने की चीज है जो सैद मासा हारी लोग जोह वो थो खाते हैं लेकिन शाका हारी जो थी किन кажal को नृजिकर दोना शूखिए करने वानी किन ऐख कर दो नहीं है और यह को promise के बत्चेथे लिए बच्कार दिएक बच्कड़ के बच्चे भी चलिए सब्सक्त नहीं है यह कौन सी फ्राइए यह चोटी फिस के लिए बोला जाता है जो शमुंदर में मचली होती है मचली मानगे चलो हमने कहीं अपने लोकल देखी होगी किसी एक्वेरियम में देखी होगी तो हमने देखा होगा नोर्मल साइज से उसका लगभा कितना रहा होगा लेकिन बिल्कुल छोटे चोटे चोटे बिल्कुल डोट से ठोड़ी बड जो होती है मचली डोल लार्वाज ऐसी दिखती है अपने वह वहर उनको बोला जाता है और वो बता दिया वह बाकिक इसका क्या है वह अपने को देख लेनगे हैंजी हो से लोजी यह रहा S R D A भाई बच्चे बच्चे को पता है A के बाद B X के बाद Y एक भी ऑप्शन एलिमिनेट नहीं हुआ D के बाद 4 5 तो यहां पे आगया एक और O के बाद O O O P आएगा P Y आएगा भाई P Y उल्टा लिख दिया मैंने यहां पे तो Y आएगा यहां पे आएगा P R से T प्लस दो U प्लस दो 21 दो तेईस तेईस पे क्या होगा डबलू होगा P S से यू प्लस दो 19 दो 21 दो 18 यह बनेगा भाई और डबलू P Y ओप्शन नमबर C यहां पे मेरा राइटम सर हो जाएगा ठीक है आर्किटेक्ट क्या बनाता है भाई अब यह पता है कि प्रोफेस्टन होता है तो कर पाएंगे नहीं तो नहीं ओथर क्या करेगा ओथर बुक लिखता है भाई बहुत कॉमन है रिजनिंग की किताब ली है अभी एक्जाम की तयारी करते हो तो कोई ओथर का नाम लिख रखा होगा वह फलाने सर की किताब है यह इसको किताब है किताब है तो इस तरीके के हम लोग उसको हो क्या बोलिघा सोरी किताब लिखता हो जाता तो कर सकते जो तो लगाते तो हो जाता है लेक्चर कोन देता है या फिर लेक्चर नहीं तो प्रोफेसर बोलो आप उसको वह हो गया एक्ट कोन करता है एक्ट करता है भाई एक्टर एक्टर ही तो करता है ना जो एक्ट आपने सुना होगा नोर्मली कि भाई आज फलाने का एक्ट है आज मेरा ए तो वह एक्ट है आज लक्समन जी के लिए वह संजिवनी मूटी ले क्यों एक्ट एक्ट ऋएक्ट बोलंब लाद तो एक्ट लिए एक्टर?, only one जी तो इसना होता तो कर सकते dimänner तो Northern sense लगा क्यों कर लेते इसको रिपोर्ट आव यह थो करना ठीक है न्यूज रिपोर्टर जो सुना है और इसके दो अंसर नहीं भाई अंसर एक योगा वो तो समझाने के लिए मैंने लिखा था चलिए 29 अठारा 49 क्या अब इसकी बात करते हैं यहां पर क्या हो लोजिक हो सकता था अठारा गुना दो करते हैं 36, 36 से कुछ माइनस करना पड़ेगा यह भी हो सकता है वाई तो फलाने से क्या गुना करूं और कितना माइनस करूं कि वह 39 बना दे तो हो सकता था यह भी हो सकता है लेकिन यहां पर इसका और नसर भी हो सकता है इन दोन्नों का डिफरेंस कितने का ह चाहिए 39 माइनस 11 अठार है 49 माइनस 11 करेंगे तो कितना बनेगा 28 बनेगा तो 28 आजाएगा ठीक है डिफ्रेंस के भी अंसर आजाते हैं गाई को अनुलोजी वुमेन ठीक है न और हमेटोलोजी बलड की है अब भाई स्टाड़ी पढ़ रखें तो हो गाई मैंने का आई था कि भाई अगर इंगलिश के होंगा तो मैं जरूर बता दुगा थीक है न तो बता दिया है आचा चाइंड के लिए बच्चे वालों के भी बच्चे के तो स्पैसलीस्ट रोते हूं की बहुत पढ़ते हैं और यह क्या है फंबल को लिखा गया है ए comics की लिए अल्टालिखर है हाला कि मैं इसको जो कोडिंग डिकोडिंग पढ़ाऊंगा तब यह टाइप भी पढ़ा दूँगा संबल को लिख दिया ओरेंज को ओर एन जी अब इसको रफ कोपी में नहीं लिखना था अपने वो पढ़ देते ओर नहीं आया ओर एन जी ऑप्शन नमबर डी बाकि किसी में सब्सक्राइब मैं बताऊं तो क्योंकि बहुत अच्छे सवाल पूछ लेता है वो और मजा भी आता है सब्सक्राइब करने के लिए कुछ न्याग सीख पा रहे हैं हम लोग ठीक है बताता हूं कैसे होगा यह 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 दो लिख रखा है एक्स डी दो आता कैसे दो आता नंब का स्थान पांच दस डिवैड रागया दो एक्स डी क्या आएगा नहीं पता एक्स का स्थान 27 डी का स्थान च्यार डिवाइड कर दूंगा 24 डिवाइड बाइड बाइचार अंसर रागया जी ए इधर आ जाएगा 6 ओप्षन नंबर यह जो है मेरा एक्पर आइक्टन सर हो जाएगा बहुत प्यारा बहुत इंपोर्टेंट सवाल है पूछा गया है देख सकते हो मेरे भाई ऐसा नहीं कि मैं बे तुका कुछी करा दूँँ नहीं भाई काम की चीज करा रहा हूं काम की ही है ठीक है समझ में आगी बाते आगे चलते हैं 35, 4, 46 निखा गया है और इसके अगर हम लोग बात करें तो कैसे करेंगे हम लोग 35, 4, 8 ऐसे करेंगे न भाई विल्कुल पक्का न पांच और तिन आठ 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 का धाकिया च्यार, थे, च्यार दस, दस का धाकिया पांच है लो भाई यह हो गा, अब मैं बात करता हूँ कि मैंने आप ऐसा क्यों किया है, भाई इसकी मैं बात करूँ यहां पर लोजिक वह tutti सारे लग होगे कि सर्जी गुना 8 कर दो 8.32 जमा कर दो 3 ठीक है यह रहा अब मैं बात बताओं कि इसके लिए भी हमें लोजिक करना है यही तो करेंगे 46 कोस्टन मार्क यहां पर जो भी करेंगे वो यह करेंगे फलाने को करदो 8 के साथ जमा कर दो 3 बनादो 46 सर्जी एको गुना कर दो 8 के साथ जमा दो 3 बना दो 46 तीन धरा के माइनस का हो जाएगा सर्जी एको गुना कर दो आठ के साथ 46 यह四pekt ये यह रहा 43 को 8 से डिवाइड कर दो बना दो जी कुछ क्या बनेगा डिवाइड ही नहीं होगा भाई वो यहां कुछ point के answer दे नहीं रखे तो इसका मतलब यह वाली बात यहां पे नहीं होगी अच्छा तुम्हें लगे कि सर गुना 9 वाली बात कर दो तो बिल्कुल कर लो भाई करने पर 47 नहीं बनेगा हां 6.5 करके देखो 3.5 करके देखो किसी point वाले को करके देखो तो कुछ बना लोगे लेकिन point वाला option भी तो नहीं है नहीं आपे तो यह जब जमा छें दस दस का आधा कर दिया जी पांच पांच मेरा यहां पर आईटन सर आ जाएगा ठीक है भाई important है important मेरे बच्चे है यह divide वाले हमने ऐसे सवाल देखे हैं आगे देखते हैं horse Just called or by butterfly horse के बच्चे को बच्चे को बोल दो यह फिर ये बोल दो कि चोटा होता था तो उसको यह बोला जाता है तिक गाय का चोटा बच्चा क्या है बचटा हो गया ठीक है बपाइ और ऐसी ही खोस्का चोटा बच्छा उसको ये बोला जाता है बड़र हुआ के चोटा होताइं जो किया बोला जाता है अदिक किस थरीके से कर लेना बना भाई अले आगे बात कर लेते हैं C 27 लिखा गया है E के लिए क्या लिखा गया है बहुत important है भाई बहुत important 3 star लगा दिये बोले तो inspector वाली इज मैंने आप लिख दी है भाई C के लिए 27 E के लिए क्या है नहीं पता C के लिए 27 लिखने के यहां पर 2-3 लोजिक हो सकते थे वो क्या मैं एक बद बता देता हूं ठीक है ना कोई सा कहीं लगगा कोई कहीं लिखेगा बेटा उसको लिख ले ना बहुत महनत लगते चीजों को बताने में करने में डूनने में काटने चाटने में तो इसको लिख लेना भाई सी के लिए 27 नहीं 29 लिखा जाना सही था मैं बदाता हूं कैसे सी की दूसरी वैल्लू सब्सक्राइस होती है तोरी 29 होती है समझाय तो था मैंने यह के लिए क्या कर दिया मैं ने के लिए 27 लिखा जाना विल्कुल वैलिड था कैसे वैलिड था सी नहीं फिर इसके अलावा क्या दिया जा सकता है आपे कुछ एक बाते और भी हो सकती थी कि भाई उसको ना इसको नबर के साथ गुना करके प्लस माइनस करके देख लो या फिर जो चीज यहां पर लगी हुए वो क्या है C C की place value क्या है मेरे भाई 3, 3 का कर दिया cube वो हो गया 27, आगे है जी E, E की place value है जी 5, 5 का कर देंगे cube 125, होगे सबल कतम ठीक है जी बहुत असान है पुलिस के लिए बताना है अपोजिट है पी का पोजिट के ओका पोजिट एल एल का पोजिट ओ लव से बताया था इंडियन रेलवे, क्रेक्स, इवनिंग, भाई, F, U, 4, इंडियन रेलवे, ड्यू, माउंटन ड्यू, इवनिंग, नरेंदर मोदे, Y, F, I, W, V, M आई तिंग दूसरा है न, Y, F, I, W, V, M, दूसरे बाला, सुलो भाई, होगे सबल खतम, आगे बढ़ते हैं, हैं, ठीक, काउ, भाई, बात है, चोटी सी बात है, उसके बच्चे को क्या बोलते हैं, काउ के बच्चे को क्या बोलते हैं, काफ बोलते हैं, भाई, बच्छडा जो है, ठीक है, न, वो हो गया, लेंब किसके को बोला जाता है, बकरी के को बच्चे को बोला जाता है, चलो, इंपोर्ट और इसमें इतने बड़े नंबर से यह नहीं बनेगा आप जिसे बच्चे को क्यों भी याद है वो बता देगा कि भई यह 19 का क्यूब नहीं है यह 19 को का दूगना भी नहीं है यह थिर यह है ही नहीं किन भूब यह पर क्यों सो चरा हो इंट बड़ा नंबर में मेरा नहीं है देख कब पूच है गया इसा नहीं कि मैं खुदी बनाएं गुरूप वाला सवाल ये रहा मेरे भाई ग्रूप वाला सवाल प्राइड ओफ लोयन लोयन का जो जुन्ड़ सा होता है क्या बोलते हैं, प्राइड बुलते हैं प्राइड, P-R-I-D-E तो लिप़ाड के वे को क्या बोल देंगेंगे, भाई लीप बोल देंगे, लीप ठीक है लीप ओफ लेवपार्ड जाजगे का वने बताई दिया बेड़ा बोलते हैं इंदी में इंगलिस में देख ले ना भाई क्या बोलते हैं उसको जजग वाले के गुरूप को जूरी बोलते हैं अंगूर का गुच्छा हो गया भाई बंच हो गया ए बंच ओफ ग्रेप इस तरीके से होगा वह पढ़ने ना भाई वो तुम्हें पता लग जाएगा ठीक है डी के ल एस एम एफ लिखा हुआ है यहां पर डी का अपोजिट अरे सोरी भाई अपोजिट कहां बता दिया मैंने अपोजिट तो हो गई नहीं भाई डी का स्थान मेरे भाई क्या चार त्यूत कट trafil का हैं जी बारं तो गुणा तीन कर दिया मेरे बच्चे क्या गुणा तीन पीचार कुना 33 करना पढ़ंगा यह नहीं है यहां पर ऑनक यह मतलब यूत सरजी भाई यह रहाच है है मैं पलस आठ कर दोगे तो कितना बनेगा चोद है तोद है का मतलब N U option number C मेरा यहाँ पर राइटन सर हो जाएगा चलिए भाई B.E.R. के बच्चे को कब बोला जाता है cat के बच्चे को कितना कितनी बार आ गए यार यह सवाल कितनी बार ठीक है ना सभी का टोटल 16 बनेगा सभी का टोटल पांच और पांच दस वह एक ग्यारा ग्यारा बनेगा चलो जी हो गया सवाल 44 कुछ बना देता तो ऐसे 50 जमा 12 जमा 31 कुछ बना देता भाई यह बन जाते हैं टेट एक्जाम है उसको भी ध्यान रखना किलियर हैं बातें पक्का समझ में आ गया सुरू के तीन और आखरी के तीन को जोड़ कर कुछ बना देगा तो वो इधर लिख देगा इस तरीके से बातें हो सकती हैं यहां बाकी आपस में multiply भी हो सकता है एक सवाल लिख रखा है 42 के बाद मेरे बच्चे लिख दिया 8 ऐसे ही वो यहां पर क्या लिख देगा 34 के बाद बता दो जी क्या आएगा च्यार गुना दो आठ च्यार तिये बारा बारा मेरे भाई यहां पर राइट इंसर हो जाएगा ठीक है इन बातों का थोड़ा से ध्यान रखें वार्डन के लिए S E N H A R लिख रखा है तो यहां पर क्या आएगा भाई W S S जमा 4 19 जमा 4 23 होगा 19 जमा 4 23 डबलू लिखा जाना चाहिए भाई W से तो सारे के सारे शुरू हो रहे है चलो जी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई ठीक है ना W से तो सारे के सारे शुरू हो रहे है E से A मैनस का 4 है जी 19 मैनस 4 अब 19 मैनस 4 करेंगे तो यहां पर कितना होगा भाई 19 से 4 मैनस करेंगे 15 15 पर होगा ओ एक मिरा लाइट अंसर नहीं हो सकता एक यहोँग से 'M बल्कुल जी ठीक है और N से आर चलो जी पर कितना हो गया भाई चोध है अठारा चोध है अठारा यानिकी प्लस का चार दस चर चोध है एन आएगा जी तरो जी यह मेरा अंसर नहीं हो सकता बाकी बच गई यह वाले ठीक है अब आगे क्या है ह से डी माइनस यह आठ है यह चार है आठ माइनस चार चार माइनस चार बिलकुल जी डी ही रहने वाला है अब आगे है जी ए से ई तो यहां भी ए है ए से ई यह होगा चलो जी यह भी मेरा गलत हो गया यह आ गया बंडर मेरा यह पर राइट अंसर आज आएगा कर लेंगे मरे बच्चे ऐसे सवाल पक्का ना ठीक है जी चलें आगे आगे है जी पीच लिखा हुआ है पी ए ए सी एच लिखने का तरीका है भाई बस और कुछ भी नहीं है पी ए ए सी एच और इंडिकोडिंग पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा को यह क्या है क्रोस पैटन होता है स्मार्ट स्मार्ट यह बनेगा म्-S8-R म्-S8-R उप्सन नंबर भी में रहा है यहांपर आगसर हो जाएगा ठीक है जी समझ में आगया भाई पक्का और यह क्या है जी पांच से एठाइस बना रखा है पांच का क्यूब जमाठ तोरी पांच का स्केर जमाठीन पांच का स्केर जमाग तीन कितना बनेगा 28 बनेगा एंका स्केर जमाग तीन 49 बनेगा जी हो गया सवाल खतम चलो भाई आगे देखते हैं लो एन का छोटा बच्चक कब होर्स का मैं नहीं बताऊंगा अब की बार क्योंकि मैं होर्स का पैपे अले कर वा चुछा मैंने पर यह सवाल ठीक है ना इसका सवाल का नसर तुम्हें पुद देना पीछे स्लाइड में जाके देखना वीडियो में पीछे जाके देखना मैंने कराया तुम लोग भाई तो इसके बाद सीदा कोर्स की बारे में पुछ क्यासी बाते हैं रिजनिंग का कोर्स है इतने महीने की वैलिटी के साथ इतने पैसे में मिलेगा सेम इसी तरीके से पढ़ाया जाएगा अभी तो खैत्रोड़े बहुत जल्दी है लेकिन उस ताइम जल्दी नहीं रहेगी चैनल पे आप लोगों को पीडियों मिल जाएगी आप लोगों जाके पीडियों को डाउनलोड कर सकते हैं कुछ एक फिरी टेस्ट जो है वो एप पर चलते हैं आप लोग वहाँ पर जाके विजिट करके अपने फिरी टेस्ट दे सकते हैं अपनी त्यारी को देख सकते हैं कुछ एक पेड टेस्ट भी है वो आप लोग देख आगे वीडियो कंटिनू रहेगी लेकिन अभी के लिए सिर्फ इतना है और मिलते हैं आप लोगों से किसी नेक्स सेशन में इसी के आगे नेक्स सेशन में तब तक लिए नमस्कार जैहिन जैभारत भाई